नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus study with abhi में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। तो चलिए computer चैप्टर को अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। कैप्सूल सीरीज 2.0 जो हम लोगों का चल रहा है, इसमें मैं आपको पूरा GK, GK in the sense कि अब जैसे आपके पास समय है, अब हम लोग जीके को बहुत अभी तक हमने डिटेल में कवर किया है पूरा NCERT. अब हम लोग निचोड़ की ओर निकल चुके हैं, ठीक है। ऑलमोस्ट ज्योग्राफी का सेक्शन कंप्लीट है। ज्योग्राफी में जो स्टैटिक पार्ट है, जैसे कि झील, झरना, नदी घाटी परियोजनाएं, नदियाएं, नदियां हो गए, दर्रे हो गए, ये सारी चीज़ें कंप्लीट हो गई है। हिस्ट्री का अब मॉडर्न हिस्ट्री कंप्लीट करेंगे हम लोग, देन पॉलिटी कवर कर किया जाएगा और इकोनॉमिक्स का पहला जनगणना कंप्लीट हो चुका है, विथ पीडीएफ अपलोड हो रखी है। अब इधर आपका साइंस भी कंप्लीट है, पूरा वीडियो लेक्चर अपलोडेड है, आपको दिख भी रहा होगा एप्लीकेशन में। बायोलॉजी का अगर नहीं मिल रहा है तो मैंने कहा है कि जो स्टूडेंट इनरोल होंगे आप हमें इस नंबर पे व्हाट्सअप करेंगे, ठीक है, और आपको बायोलॉजी के ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा। जो बायोलॉजी की रेस्ट वीडियो जो बची हुई है वो मैंने अनलिस्टेड कर रखा है, यानी कि प्राइवेट कर रखा है यूट्यूब पे, वो आपको दिख जाएगा, आप वहां से कवर कर लेंगे, नोट्स भी मिल जाएगा। और आज हम लोग computer स्टार्ट करेंगे और computer को बहुत अच्छे से चीज़ों को समझते हुए कंप्लीट करेंगे। 100% स्कोर हमारा टारगेट है, साइंस में भी, computer में भी, जीके में मैक्सिमम टू मैक्सिमम हमें करना है 24-25 आसपास, ठीक है भाई। चलिए, तो सबसे पहले आप में से जो स्टूडेंट इंटरेस्टेड है, ये वीडियो लेक्चर आपके यूट्यूब पर भी जाएगा। एज ए डेमो आप देख सकते हैं कि क्या कंटेंट, क्या क्वालिटी, क्या कंसेप्ट के साथ आपको मिल रही है। और साथ के साथ आप नोट्स भी, आपको लिखना कुछ भी नहीं पड़ेगा, सेम एज इट इज इसी प्रकार से सारा कुछ है। computer में भी, जीके में भी आपको दिया गया है और ये आप देख भी सकते हैं सारा कुछ आपका साइंस में भी इसी प्रकार से अपलोडेड है। मतलब आपको केवल चीज़ों को समझना है। और सबसे देखिए इंपॉर्टेंट बात, जो computer में जो आप लोगों का डर होता है या डर है, जो मैक्सिमम कॉल आपके आए हुए थे कि सर computer हमने बहुत सारी बुक्स पढ़ ली है, बहुत सारे हमने पीडीएफ नोट्स पढ़ लिए, बहुत सारे हमने कोर्सेज पढ़ लिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपने क्या किया कि आपने कंसेप्ट नहीं लिया चीज़ों को, और बिल्कुल कंसेप्ट के अकॉर्डिंग हम computer को ख़त्म करेंगे। इसमें मैक्सिमम आपका क्लास ख़त्म होते होते आपका पूरा चीज़ याद रहेगा, हर एक चीज़ को आप बना पा रहे होंगे अगर आप नोट्स नहीं भी पढ़ेंगे तो भी, ठीक है भाई। चलिए बिना देर के आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, जो इंटरेस्टेड है हमारे एप्लीकेशन से जुड़ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा भाई। चलिए सबसे पहले computer की अगर आप बात करें तो computer में आपको जो दिख रहा होता है, आपके घर में जो सिस्टम रखी हुई है, सिंपल सी बात की जाए तो आपको सबसे पहले एक तो आपको मोनिट, आप जिसको क्या कहते हैं मॉनिटर कहते हैं ना जी, आप मॉनिटर कहते हैं या उसे ही आप डेस्कटॉप का भी नाम देते हैं, ये डेस्कटॉप हो गया, उसे ही एक तार के साथ लगी हुई जो आपको यहाँ पर इस प्रकार से दिख रही है, ये आपका माउस हो गया और ये आपका कीबोर्ड हो गया। और ये जो बक्सा आपको दिख रहा है जिसे आप बोल देते हैं सीपीयू, ये एक गलत वर्ड है, ये सीपीयू नहीं है भाई साहब। देखिए सीपीयू तो आज मैं आपको बताऊंगा, समझ में आएगा कि आज एक्चुअली चीजें होती क्या है।
ये आपका सिस्टम यूनिट भी आप इसे नाम देते हैं या फिर कैबिनेट यूनिट का भी नाम देते हैं, ठीक है ना। तो ये आपका एक कैबिनेट, एक बक्सा है। अब इस बक्से के अंदर आपको दिख रहा होगा इस प्रकार से, इसमें तीन इंपॉर्टेंट चीज जो आपको पढ़ना है। एक तो आपको मदर बोर्ड्स के बारे पढ़ना है, नेक्स्ट आपको हार्ड डिस्क के बारे पढ़ना है एंड एक आपका एस एम पी एस पढ़ना है, ठीक है। अब ये तीन मेन चीज ही इस कैबिनेट या इस सिस्टम यूनिट के अंदर होती है। अगर आप इस मदरबोर्ड को हटा देते हैं, ठीक है, अगर आप इस हार्ड डिस्क को हटा देते हैं और अगर आप एस एम पी एस को हटा देते हैं तो ये एक प्रकार से बस खाली बक्सा ही रह जाएगा, ये कैबिनेट या सिस्टम यूनिट। तो मेन इंपॉर्टेंट जो इसके अंदर जो हार्डवेयर है, देखिए एक वर्ड मैंने अभी नाम लिया हार्डवेयर का, ठीक है भाई, चीजों को क्लियर करते चलिएगा, सारा फुल फॉर्म वगैरह एक जगह ही कंप्लीट होते चला जाएगा, बाद में का कोई भी चीज बाद में मत छोड़िएगा। हार्डवेयर का सिंपल सा कंसेप्ट समझिएगा, या हार्डवेयर जब हम बात करेंगे या हार्डवेयर जब हम शब्दों का उच्चारण कर रहे होंगे, इसका मतलब यह है कि जो भी चीज को आप छू सकते हैं, ठीक है, और छूने के साथ साथ अगर आप उसे देख सकते हैं तो वो आपका हार्डवेयर हो गया। जैसे इस माउस को ले लीजिए, इस कीबोर्ड को ले लीजिए, क्या आप इसे देख सकते हैं, छू सकते हैं? तो बिल्कुल। लेकिन जब हम सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो जिसको आप छू नहीं सकते, ठीक है, और उसे आप देख नहीं सकते, उसे आप क्या कहते हैं, सॉफ्टवेयर का नाम देते हैं। जैसे जस्ट एन एग्जांपल, आप कहते हैं कि हमारे computer में विंडोज 11 है, ठीक है ना, या विंडोज 10 होगा, कोई भी होगा आपका, कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम होगा, विंडोज 10 या विंडोज 11। तो आप हमें बताइए क्या वो विंडोज 10 जो ऑपरेटिंग सिस्टम की जो आप बात कर रहे हैं, ये क्या होता है ऑपरेटिंग सिस्टम, इसको साइड में रखिए, ये सब तो हम पढ़ेंगे। लेकिन ये विंडोज 10 की जो आप बात करते हैं या विंडोज 11 की जो बात करते हैं, क्या आप उसे छू पा रहे हैं या आपको वो दिख रहा है? नहीं। इट मीन्स वो क्या हो गया आपका सॉफ्टवेयर। तो बस बेसिक सा आपका कंसेप्ट क्लियर रखना है हार्डवेयर और हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच में। जिसे आप छू सकते हैं वो आपका हार्डवेयर है, जिसे आप देख सकते हैं वो आपका हार्डवेयर है, जिसे आप छू नहीं नहीं सकते ना भी देख सकते हैं वो भैया आपका सॉफ्टवेयर हो जाएगा, ठीक है। तो मेनली आपने ये समझा कि जो सिस्टम यूनिट की जो हम बात करते हैं या फिर कैबिनेट यूनिट की जो हम बात करते हैं, इसमें मेन तीन कंपोनेंट है, मेन तीन हार्डवेयर डिवाइस है। एक है आपका मदरबोर्ड, ठीक है, एक है आपका मदरबोर्ड, दूसरा है आपका हार्ड डिस्क, तीसरा है आपका एस एम पी एस। अब ये आपको लग रहा होगा कि सर कैबिनेट के अंदर बहुत सारी चीजें होती। भैया देखिए, ये जो आपको मदरबोर्ड मैंने कहा ना, ये मदरबोर्ड का एक्चुअल फिगर मैं अभी आपको दिखाता हूं। देखिए ये जो आपको दिख रहा होगा, एक मिनट भाई देखिएगा, ये जो आप देख पा रहे होंगे, हाँ ये जो आप देख पा रहे हैं ये है आपका मदरबोर्ड, ठीक है। ये क्या है आपका मदरबोर्ड, जो ग्रीन कलर से आपको दिख रहा है ना यहाँ पे, ये है आपका मदरबोर्ड, ठीक है भैया। ये क्या है आपका मदरबोर्ड है। देखिए नाम में क्या है आपका मदरबोर्ड, ठीक है ना, नाम में क्या आ रही है माँ, तो अब आप समझ सकते हैं जिस प्रकार से एक बच्चे का या आपके जीवन में जो माँ का रोल होता है, उसी प्रकार कंप्यूटर में अब आपके जीवन में कितना इंपॉर्टेंट रोल है मदर का। हाँ, उसी प्रकार कंप्यूटर में भी इसका इतना अधिक इंपॉर्टेंट रोल है, इसका नाम आगे रखा गया है इस बोर्ड का क्या, मदरबोर्ड। तो बस ये समझ लीजिए कि कितना इंपॉर्टेंट ये कंपोनेंट है या हार्डवेयर डिवाइस है। चलिए भाई क्लियर हो गया। तो ये आपका मदरबोर्ड है। अब इस मदरबोर्ड में ही आपको बहुत सारी चीजें दिख रही है, बहुत सारी डिवाइसेस दिख रही है। जैसे कि आपको अगर ये वाला आप, अगर मैं यहाँ पर आपको कलर से दिखाऊं, ये रहा भैया, ये जो सेक्शन आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर ये जो सेक्शन आपको दिख रहा है ये हो गया आपका सीपीयू, ठीक है। सोचिए ये सीपीयू इतना छोटा सा सीपीयू है, ये एक चिप होता है, इंटीग्रेटेड चिप्स का नाम हम देते हैं। देखिए इंटीग्रेटेड चिप्स में भी बहुत सारे कैटेगरी होते हैं। अब उस कैटेगरी का एक एग्जाम्पल होता है आपका सीपीयू। वो आपके एग्जाम में अभी लेटेस्ट सीजीएल के एग्जामिनेशन में जो आपने देखे कंप्यूटर का वहां पे इंट्रोडक्शन हुआ है, सब्जेक्ट एज ए सब्जेक्ट साठ मार्क्स में बीस सवाल आते हैं, तो वहां आपसे पूछा गया था कि सीपीयू कौन से आईसी चिप का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट रजिस्टर से भर भर के सवाल इस बार बने हैं एसएससी में। तो भैया आप यहाँ सीजीएल के लिए भी तैयारी कर रहे हो या एसएससी के लिए तैयारी कर रहे हो या एनटीपीसी या दिल्ली पुलिस, जहां कंप्यूटर पूछा जाता है, अच्छे से इस कोर्स को कंप्लीट करिएगा। तो मैंने ये बताया सर, मैं आपको ये बता रहा था कि ये जो मदरबोर्ड आप देख रहे हैं, इस मदरबोर्ड में आपको ये जो दिख रहा है ये आपका क्या है, सीपीयू है। उसी प्रकार आप जो ये वाला सेक्शन देख पा रहे होंगे ना, यहाँ पे जो स्लॉट दिख रहा है इस प्रकार से, ये जो स्लॉट आपको दिख रहा है रैम का स्लॉट दिख रहा है। ये रैम क्या होता है ये चीजों को हम लोग पढ़ेंगे आराम से, इसके लिए परेशान नहीं होना। तो ये देखिए एक यहाँ पे इस प्रकार से गैप बना हुआ है और इसके अंदर ही आप इस प्रकार से रैम को अंदर इंट्रोड्यूस कर देते हैं, समझे। एक तरह से समझिए कि यहाँ पे इस प्रकार से गैप बना हुआ है और ऊपर से आप कोई भी चीज को लाएं और इसके अंदर इंसर्ट कर दिए, तो ये आपका यहाँ पर बना हुआ है सॉकेट टाइप का, ये रैम हो गया आपका। तो ये जो मदरबोर्ड देख रहे हैं इसमें बहुत सारी चीजें आपको दिख रही होगी। अब इसको थोड़ा सा जूम करके दिखाऊं तो यहाँ पे तीन पोर्ट बने हुए, एक पोर्ट है, दूसरा पोर्ट है, ये तीसरा पोर्ट है। यानी कि कोई भी आप कनेक्शन अगर लगा रहे होंगे तो देखिए ये कहाँ कनेक्शन लग रहा है, मदरबोर्ड में ये वाला पोर्ट यहाँ पे बना हुआ। ठीक है भाई, चीजें क्लियर है। अब इसी मदरबोर्ड में मैं आपको एक कुछ चीजें दिखाऊं, देखिएगा इस मदरबोर्ड में मैं इसको थोड़ा और जूम करता हूं तब और भी चीजें अच्छे से आपको दिखेगी। ये रहा आपका फिगर, देखिए इसको और थोड़ा सा जूम करते हैं, देखिएगा अब यहाँ पे देखिएगा इस मदरबोर्ड में आपको दिख रहा होगा बहुत सारे इस प्रकार से देखिएगा यहाँ पे आपका ट्रैक बना हुआ है इस प्रकार से, इस कंपोनेंट के बीच में इस प्रकार से ऐसे ऐसे देखिए बना हुआ होगा। आपने अपने जीवन में भी नॉर्मली देखा होगा। ये सब क्या है भैया, ये सब क्या है भैया हमें बताइए। देखिए ये क्या है, आपको इसको समझते हैं भाई। देखिए जैसे कि ये आपका एक हार्डवेयर हो गया, हार्डवेयर आप समझ पा रहे हैं ना, एक डिवाइस है जिसको आप छू सकते हैं या जिसको आप देख सकते हैं, ये आपका सीपीयू है, ठीक है। अब ये आपका क्या हो गया, ये आपका रैम है। अब अगर मान लेते हैं इस रैम से सीपीयू के बीच में कोई डाटा का ट्रांसफर करना है या कोई इंस्ट्रक्शन का ट्रांसफर करना है या इसके बीच में जो कनेक्शन करना है वो कनेक्शन कैसे होगा, तो यहाँ से डाटा कैसे ट्रांसफर होगी, ये रैम कैसे ट्रांसफर करेगा इस सीपीयू तक उस डाटा को, तो यहाँ पर आपको देखिएगा, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ से ऐसे कनेक्शन बना हुआ है, यानी कि ये जो कनेक्शन या जो ट्रैक दिख रहा है या फिर ये जो आपके पास एक कंपोनेंट दिख रही है, अगर इसका कनेक्शन इस सीपीयू से देखें तो यहाँ पर एक ट्रैक बना हुआ है। उसी प्रकार अगर आप यहाँ पे अगर देखेंगे, ये वाला आप जो कंपोनेंट देख पा रहे होंगे, अब इसका कनेक्शन देखिए ऐसे बना हुआ है, यानी कि हर कोई एक दूसरे से इंटरलिंक है। या फिर अगर आप बताइए ये सीपीयू को काम करना है या रैम को काम करना है या इस पोर्ट को काम करना है या इस हार्डवेयर को काम करना, तो इसके लिए क्या चाहिए भाई, इलेक्ट्रिसिटी तो चाहिए। computer कैसे काम करेगा विदाउट इलेक्ट्रिसिटी? क्या computer काम कर पाएगी? नहीं कर पाएगी। तो आपके पास जो सीपीयू है, आप जो यहाँ पे देख पा, सॉरी, ये जो आपके पास कैबिनेट है, इसको आप प्लग इन किए तो इलेक्ट्रिक सप्लाई हुआ, ठीक है भाई। अब ये इलेक्ट्रिक आपको जो सप्लाई हुआ यहाँ पे क्या है, वायर है, लेकिन अब यहाँ मदरबोर्ड में तो आपको कोई वायर दिख नहीं रहा ना। तो देखिए ये जो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई हो रही है या फिर यहाँ से जो डाटा का ट्रांसफर हो रहा है, इस जो ट्रैक को बोल सकते हैं, इसका नाम ट्रैक दे सकते हैं या पाथ बोल सकते हैं, इसको हम लोग कहते हैं बस, ठीक है। इसे हम क्या नाम देते हैं, बसेस, ठीक है, ऐसे भी बोल सकते हैं बसेस। तीन टाइप के बसेस के बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो मतलब अभी देखिए धीरे धीरे चीजों पे अंदर डिटेल जाएंगे सर। अभी एक एकदम अचानक से अगर मैं बसेस समझाने लगूं, डेफिनेशन पढ़ने लगूं तो कोई मतलब बनेगा नहीं, समझ में नहीं आएगा आखिर बसेस क्या है। तो समझ में आ रहा ना। देखिए computer का अगर सबसे रीढ़ की हड्डी अगर आप देखें तो ये मदरबोर्ड ही है भाई, सब कुछ ऑलमोस्ट सारी चीजें, यानी कि ये जो कैबिनेट सिस्टम आप देख रहे हैं, इस पे जो आप मदरबोर्ड की बात कर रहे हैं, सारा कंपोनेंट हार्डवेयर इसके ऊपर ही लगी होती है, इसी मदरबोर्ड के ऊपर ही लगी होती है, जिसका कलर भी आपसे पूछा जाएगा तो ग्रीन कलर नॉर्मली बोलेंगे। लेकिन अच्छे अच्छे computer, एडवांस computer जैसे गेमिंग computer आप देखते हैं यूट्यूब पे, एक बहुत बड़े यूट्यूबर का नाम मुझे याद नहीं आ रहा, जो गेम करते हैं प्ले लाइव, अब उस computer क्या बहुत एडवांस computer है, वो computer एटलीस्ट कम से कम डेढ़ दो तीन चार लाख की computer है भाई। तो उस computer की जो मदरबोर्ड की जो कलर ब्लैक भी हो सकती है, ब्लू भी हो सकती है। ये नॉर्मल computer जो हम और आप यूज करते हैं, इसका कलर आप देखेंगे मदरबोर्ड का तो ग्रीन कलर ही दिखेगा। नेक्स्ट एक हार्ड डिस्क होगा और एक आपका एसएमपीएस होगा। ये तीन मेन कंपोनेंट है, लेकिन इस तीन में इस मदरबोर्ड के अंदर बहुत सारे हार्डवेयर है। जैसे मैं अभी आपको एक दिखा दिया कि ये आपका क्या हो गया, ये आपका सीपीयू हो गया, ये आपका रैम हो गया, इधर आपका रोम हो गया, समझ गया। ऐसे बहुत सारे चीज आपको देख पा रहे हैं, ऐसे बहुत सारे हार्डवेयर इस मदरबोर्ड के ऊपर ही लगे हुए हैं। अब इसमें बहुत सारे हार्डवेयर लगे हुए हैं, डिवाइस लगे हुए हैं, तो इस दोनों, इस सारे डिवाइस के बीच में जो डाटा का ट्रांसफर होगा तो कैसे ट्रांसफर हो रहा होगा, तो मैंने एक वर्ड बताया बस, या फिर computer इलेक्ट्रिसिटी से चल रही होती है। अब computer में इलेक्ट्रिसिटी तो आपने देखा वायर से लगा दिया, लेकिन इस मदरबोर्ड में अब यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी सीपीयू के पास कैसे पहुंचे, इस रैम के पास कैसे पहुंचे, ये इस हीट हीट सिंक के पास कैसे पहुंचे, तो भाई ये जो बसेस आप देख पा रहे होंगे ना इस प्रकार से, इससे ही आपकी इलेक्ट्रिसिटी क्या होती है, फ्लो करती है। अब देखिए इलेक्ट्रिसिटी से एक वर्ड मैं आपका और चीज क्लियर कर देता हूं, इससे थोड़ा सा छोटा कर देते भाई। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये आपका, और यहाँ हंड्रेड परसेंट स्कोर आप तभी कर पाएंगे जब आप चीज़ों को समझ पा रहे होंगे। देखिए एक वर्ड मैंने अभी बताया इलेक्ट्रिसिटी के बारे में, computer को आप जब पढ़ रहे हैं तो इसको भी आप क्लियर कर ही लीजिएगा अच्छे से। देखिए भाई जब आप इलेक्ट्रिसिटी की बात कर रहे हैं ना, तो आपकी computer क्या है भाई, इलेक्ट्रिसिटी से ही चलती है, इलेक्ट्रिक सिग्नल इसको चाहिए। अब जब आप इलेक्ट्रिक सिग्नल की बात कर रहे हैं तो आप इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर मेरा इलेक्ट्रिसिटी वाला पढ़े हैं तो आपको मैंने क्या बताया था, इलेक्ट्रिसिटी क्या, flow of electron in a fix direction. But ये कब फ्लो करेगा इलेक्ट्रॉन एक फिक्स डायरेक्शन में, जब वहां पर पोटेंशियल डिफरेंस यानी कि वोल्टेज ड्रॉप होगा। तो वोल्टेज ड्रॉप कहने का मतलब एक होगा आपका हाई वोल्टेज, बहुत डिटेल में लेके चल रहे हैं सर, एकदम बेसिक से उठाए हैं, और एक होता है आपका लो वोल्टेज। सर मैंने क्या बताया, एक होता है आपका हाई वोल्टेज और एक होता है लो वोल्टेज। जब तक हाई वोल्टेज नहीं होगा और जब तक लो वोल्टेज नहीं होगा, मतलब कि एक ये वायर है और इस वायर का एक इंड ये और एक इंड ये, यहाँ पे करंट कब फ्लो करेगा, जब इस इंड में और इस इंड में ये आपका हाई वोल्टेज और ये लो वोल्टेज, यानी कि यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस नहीं जनरेट हो जाएगा तब तक आपका करंट फ्लो नहीं करेगा। ये कंसेप्ट क्लियर है नहीं है तो साइंस में इलेक्ट्रिसिटी में मैंने आपको पढ़ाया भाई। उसी प्रकार तो अब computer में भी इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, आपने देखा कि मदरबोर्ड में भी क्या चाहिए भाई, इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, तो इसको आपको आपने कैसे प्रोवाइड किया, बसेस के थ्रू जा रही थी। तो अब इलेक्ट्रिक सिग्नल अगर पास करेगी तो उसके वहां पे क्या होना चाहिए, वोल्टेज ड्रॉप होना चाहिए। तो देखिए वोल्टेज ड्रॉप का मतलब समझिएगा, ये बोल रहा था कि इलेक्ट्रिक अगर पास करेगी तो वहां पर हाई वोल्टेज और लो वोल्टेज होगा। तो देखिए computer में इसे कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है ना, आप computer में बाइनरी कोड का एक वर्ड इस्तेमाल करते हैं। देखिए यहीं से बाइनरी कोड का भी जनरेशन होगा। हाई वोल्टेज मतलब वन और लो वोल्टेज मतलब जीरो। computer में अगर बोला जाए यही मशीनी भाषा है, ठीक है ना, यही मशीनी भाषा है भाई, और इसी मशीनी भाषा को हम लोग नाम देते हैं बाइनरी कोड का, ठीक है ना। यानी कि जैसे कि आप मैथ्स में कोई नंबर लिखते हैं या गुना भागा जोड़ घटाओ कुछ भी करते हैं तो जीरो से स्टार्ट करते हैं, वन टू थ्री से लेके नाइन तक, इतना ही डिजिट लिख पाते हैं। यानी कि आप दस तरीके से लिख सकते हैं। इसीलिए तो आप मैथ्स में कोई भी चीज यूज करते हैं तो आप क्या लिखते हैं, ten to the power one, ten to the power two, ten to the power three. तो टेन बेस क्यों होता है, रीजन इसलिए कि हम नंबर को दस तरीके से लिख सकते हैं या फिर रिप्रेजेंट कर सकते हैं zero one two three four five six seven eight nine, यानी कितना हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस तरीके से आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं मैथ्स में नंबर को। लेकिन computer में केवल दो डिजिट ही इस्तेमाल होता है, एक हो गया वन यानी हाई वोल्टेज, जीरो यानी कि लो वोल्टेज। इसीलिए आप computer की जब बात करते हैं तो आप देखे होंगे computer में आप, जैसे कि जस्ट मैं एक आपको ठेठ भाषा में एग्जांपल देता हूं कि आप मेमोरी कार्ड यूज करते हैं तो आप क्या बोलते होंगे, आप या फिर मेमोरी कार्ड हो गया या पेन ड्राइव, दो जीबी आप बोलते होंगे, चार जीबी आप बोलते होंगे, ठीक है भाई, चार जीबी बोलिएगा, दो जीबी बोलिएगा, आप आठ जीबी बोलिएगा, कभी आप पांच जीबी नहीं बोलेंगे, ठीक है ना। उसी प्रकार आपका सोलह जीबी आप कहेंगे। अब ये ऐसा क्यों? क्योंकि समझिएगा, देखिए ऐसा इसीलिए क्योंकि टू टू दी पावर, क्योंकि computer दो भाषा को ही समझ रहा है, यानी कि जो बाइनरी कोडिंग हो रही है केवल हाई वोल्टेज यानी कि वन और लो वोल्टेज यानी कि जीरो, यानी कि computer में जो नंबर जा रहा होगा ऐसे जाएगा, ठीक है ना, जीरो, एक मिनट, ऐसे जाएगा। तो अगर ये लिखना है तो इसके लिए कितने तरीके से डिजिट डिजिट का हमने इस्तेमाल किया, एक जीरो और एक वन, फिर बाकी ये वन वन जीरो वन, यानी कि दो वर्ड ही, मतलब दो डिजिट ही हमने इस्तेमाल किया ना। जैसे कि अगर हमें आठ सौ सत्तावन लिखना है तो आठ सौ सत्तावन यहाँ पे हम कितने डिजिट से चूज कर पाएंगे, एक आपका कितने डिजिट से चूज करेंगे, दस हमारे पास है, लेकिन computer में अगर आपको ये लिखना है तो ये हम किससे लिखेंगे, केवल जीरो और वन, दो से ही लिखेंगे। इसलिए टू टू पावर जीरो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, यानी एक जीबी हो गया। Two to the power one यानी कि टू जीबी हो गया। टू टू the power three यानी कि आपका आठ जीबी हो गया। समझ में आया भाई? उसी प्रकार आपका two to the power two ये क्या हो गया आपका फोर जीबी हो गया, मतलब कुछ भी एमबी भी हो सकता है। Two to the power five लीजिएगा तो क्या लिखेंगे thirty two, two to the power six लेंगे तो क्या लिखेंगे sixty four, two to the power seven लिखेंगे तो क्या लिखेंगे one twenty eight, two to the power eight लिखेंगे तो क्या लिखेंगे two fifty six, two to the power nine लिखेंगे तो क्या लिखेंगे पाँच सौ बारह। समझ में आ रहा भाई ये सारी चीजें? तो आप अब two to the power ten की बात कर ले तो वन जीरो टू फोर। तो अगर आप जब भी देखते हैं, आप बोलते होंगे ना रैम कितना जीबी का है, तो देखिएगा आपको मिलेगा चार जीबी रैम, यानी कि इसी के मल्टीपल में रहेगा आपका। अब आपके माइंड में आ रहा होगा सर ऐसा नहीं है, हमने देखा है रैम छह जीबी की भी बात हुई है, बात होती है और छह जीबी आती भी है, तो भाई उस पर भी हम आएंगे। एक्चुअली इसमें होता क्या है ना कि देखिए रैम का जो ये देखिए मदरबोर्ड को ही मैं दिखाता हूँ, देखिए ये जो आप मदरबोर्ड देख पा रहे होंगे, यहाँ पे जो रैम को लगाने के लिए देखिए दो स्लॉट दिया गया, एक और ये दो स्लॉट, तो इसमें छह जीबी का रैम जो लगेगा कैसे लगेगा देखिए छह जीबी का रैम मुझे लगाना है और आपको मैंने क्या बताया ये टू के पावर पे सारी चीजें लगेगी। तो क्या किया जाएगा छह जीबी के लिए एक रैम चार जीबी का लगाया जाएगा और एक रैम दो जीबी का लगाया जाएगा। समझ में आ गया भाई? अब आपको, अब आपके मन में आ रहा होगा सर कि चार जीबी का रैम आता है तो क्या इसको अभी ऐसे हम लगाएंगे, एक दो जीबी का रैम, एक दो जीबी का रैम? नहीं। अब देखिए चीजों को कॉम्प्लिकेट क्यों करेंगे, क्योंकि हमारे पास तो डायरेक्ट चार जीबी का रैम बना बनाया आता है, टू टू दी पावर चार जीबी है। अब हम दो अगर इक्विपमेंट लगाएंगे तो सिंपल सी बात है थोड़ी सी इफिशियंसी कम हो सकती है या फिर हमारा कॉस्ट ज्यादा लगेगा। क्लियर है ना भाई? चलिए भाई, यानी अभी आपने क्या क्या चीजों को पढ़ लिया एक बार फिर से हम लोग रिकॉल करते हैं।
देखिए मैंने अभी आपको ये बताया कि आप ये computer को नॉर्मली देखते हैं, डेस्कटॉप हो गया, कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, सिस्टम कैबिनेट के अंदर मदरबोर्ड, हार्ड डिस्क और एसएमपीएस होता है, ठीक है। अब मदरबोर्ड में ही सारी डिवाइसेस, सारी हार्डवेयर क्या होती, लगी होती है। और इस सिस्टम यूनिट में या इस कैबिनेट यूनिट की बात करें तो एक हार्ड डिस्क होता है, उसको पढ़ेंगे, एसएमपीएस को भी आज ही पढ़ेंगे और इस मदरबोर्ड को भी आज ही पढ़ेंगे। अब मदरबोर्ड को आपने देखा तो इसमें बहुत सारे डिवाइसेस लगी हुई है। तो अब इस डिवाइसेस में एक दूसरे के बीच में जो कनेक्शन है, जो डाटा का, इंफॉर्मेशन का या इंस्ट्रक्शन का या प्रोग्राम का ट्रांसफर कैसे होगा, तो इस प्रकार से यहाँ बहुत सारे ट्रैक बने हुए हैं। इस ट्रैक में का नाम मैंने क्या बताया, बसेस इसको कहते हैं। ये तीन प्रकार के बसेस होते हैं, मैं उसको भी बता दूंगा। नेक्स्ट मैंने बताया कि computer इलेक्ट्रिसिटी से चलती है, तो इलेक्ट्रिसिटी इस मदरबोर्ड में कैसे ट्रांसफर होगा, तो इसी बसेस के थ्रू ही ट्रांसफर होगा। और बाकी आप देखेंगे तो यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी, अब देखिए ये वायर की थ्रू, यानी कि वायर भी एक प्रकार से क्या है आपका बस ही हो गया, क्योंकि इससे भी तो आपकी इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है ना, या फिर यहां से डाटा का ट्रांसफर हो रहा है। मतलब मैं बसेस कह रहा हूं, it means कि डाटा का ट्रांसफर हो रहा है उससे, या फिर कोई भी चीज का उससे ट्रांसफर हो रही है। तो मेनली जो मदरबोर्ड में जो चीज का यहाँ ट्रांसफर हो रहा है, डाटा का या इंस्ट्रक्शन का या प्रोग्रामिंग का या फिर इलेक्ट्रिसिटी का, वो कैसे होता है, तो बसेस के थ्रू होता है, ठीक है। अब डजेंट मैटर कि जैसे कि अब आप मोबाइल को चार्ज करेंगे तो मोबाइल को चार्ज करने के लिए आप वायर यूज करते हैं, वहां से इलेक्ट्रिसिटी वायर, तो वायर भी एक तरह से बसेस ही है, लेकिन वहां हम वायर यूज, वायर का नाम लेते हैं क्योंकि एक स्पेसिफिक नाम है, ठीक है। इसको समझने के बाद हमने बात किया कि सर इलेक्ट्रिसिटी अगर फ्लो करेगी तो सर उसके लिए हाई वोल्टेज और लो वोल्टेज यानी पोटेंशियल डिफरेंस होना चाहिए। तो computer में जो मेनली मशीनी भाषा या computer जो भाषा को समझता है, या इसे ही हम मशीनी भाषा या फिर मशीनी लैंग्वेज में हम लोग इसको बाइनरी कोड का नाम देते हैं। तो हाई वोल्टेज को वन से डिनोट करते हैं और computer में लो वोल्टेज को जीरो से डिनोट करते हैं। computer इसी भाषा को समझता। अब ये वन और जीरो यानी कि दो तरीके से ही हम चीजों को यहाँ पे आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं। जैसे कि मैथ्स में हमारे पास नंबर लिखना हो तो हम जीरो से नाइन तक नंबर यूज करते हैं, जीरो वन टू थ्री यानी कि दस तरीके से। तो इसीलिए हम जो भी पावर लेते हैं टेन टू दी पावर कोई भी चीज मैथ्स में लिखते हैं, लिखते हैं या नहीं ये बताइएगा। उसी प्रकार computer में हमारे पास क्या है, केवल दो तरीका है, इसलिए जो भी लेंगे हम लोग टू टू दी पावर यानी कि रैम का जो साइज होगा वो टू टू दी पावर के अकॉर्डिंग डिसाइड होगा। ये आपका चीजें क्लियर हो गया। चलिए अब ये आठ जीबी छह जीबी रैम वाला कंसेप्ट क्लियर है ना भाई। तो अगर आप जैसे computer लेते हैं या जस्ट एक एग्जांपल मोबाइल का ही मैं लेता हूं, देखिए मोबाइल भी क्या एक तरह से computer ही है, क्योंकि मोबाइल में भी तो रैम हो रहा है, वहां पे भी तो ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर अपलोडेड है, एप्लीकेशन आप उससे चला पा रहे हैं। तो अब आपका अगर चार जीबी का रैम है तो आपको समझ में आ गया कि चार जीबी का रैम डायरेक्ट लग गया एक स्लॉट में ही। लेकिन अगर मैं बोलूं नाइन जीबी, ठीक है भाई, अगर मैं नाइन जीबी तो इसको कैसे लगेगा एक स्लॉट में, ठीक है ना, एक स्लॉट में क्या लगेगा, आठ जीबी का रैम लग जाएगा, ठीक है, और एक स्लॉट में क्या लग जाएगा, एक जीबी का रैम लग जाएगा। समझ में आ रहा ना भाई? तो हो गया ना नौ जीबी। कभी नौ जीबी का रैम नहीं आएगा, टू के पावर पे ही सारी चीजें आएगी। क्लियर हो गया? चलिए भाई, ये तो आपको सारी चीजें क्लियर यहां तक हो गई है।
देखिए धीरे धीरे चलेंगे, एकदम चैप्टर के डिटेल तक, रूह तक हम लोग निकल जाएंगे भाई। लेकिन भाई पहले समझे तो आखिर है क्या वो। प्रैक्टिकली computer को नहीं समझिएगा, रट्टाफिकेशन से ये चैप्टर कभी आपका अपना नहीं होगा, सवाल नहीं बनेगा भाई, ठीक है ना। जो जो मैं बोल रहा हूँ ये सारे सवाल हैं आपके भाई, अभी मैं आपको दिखाऊंगा बहुत सारी चीजों को, और आप जब प्रैक्टिस करेंगे तो भी। चलिए यहां तक चीजें क्लियर है भाई। अब मैं आपको कुछ चीजें जैसे बताऊं, अब एक चीज और यहाँ पे मैं आपको बताता हूं, जैसे कि एक वर्ड आपको मिलेगा हार्ड डिस्क, मैं अभी आपको नाम भी लिया हार्ड डिस्क का, है ना। देखिए हार्ड डिस्क का कहने का मतलब क्या है, इसमें जो डाटा स्टोरेज होता है ना, इसमें परमानेंट डाटा स्टोर होता है, ठीक है ना, इसमें परमानेंट डाटा स्टोर होता है। मतलब ये जैसे कि आप अपने computer में कोई भी फाइल को ओपन कर रहे हैं, जैसे कि पीपीटी ओपन कर लिया आपने, एमएस वर्ड ओपन कर लिया, या फिर आप जैसे कि कोई भी फोल्डर को ओपन किया है आपने, ठीक है ना, कोई फोल्डर ओपन किया है, कोई फाइल को ओपन किया है आपने, या आप कोई पीडीएफ रीडर को ओपन किया, तो ये जितना भी मैं अभी नाम लिया, ये सभी चीज कहाँ स्टोर होता है, हार्ड डिस्क में स्टोर होता है। यानी आप जैसे ही computer से क्लिक किए हैं कोई पीपीटी को ओपन करने के लिए, तो सबसे पहले क्या हुआ, हार्ड डिस्क में क्या हुआ, ये इंफॉर्मेशन गया। अब ये हार्ड डिस्क से क्या होगा ना, ये इंफॉर्मेशन कहाँ जाता है, आपके रैम के पास। अब ये रैम क्या होता है, थोड़ा सा इंतजार करिए, बस सीक्वेंस को समझिए कि कैसे सारी चीजें काम करती है, रैम के ऊपर भी आएंगे। तो हार्ड डिस्क तो आपको समझ में आ गया ना। अच्छा देखिए, ये अभी मैं आपको जो मदरबोर्ड के बारे में बताया, ये रहा मदरबोर्ड। इस मदरबोर्ड के बारे में मैंने आपको क्या बताया, याद रखिएगा इस मदरबोर्ड में आपका हार्ड डिस्क नहीं लगा हुआ रहता है, इसलिए तो मैं कहा हार्ड डिस्क हमें अलग से पढ़ना है, मदरबोर्ड अलग से पढ़ना। मदरबोर्ड में ही आपका देखिए रैम लगा हुआ होता है, रोम लगा हुआ होता है, बहुत सारे डिवाइसेस लगी रहती है। इसलिए देखिए मैंने रैम रोम का नाम नहीं लिया, क्योंकि रैम रोम हम लोग इस मदरबोर्ड में ही पढ़ लेंगे, ठीक है भाई। तो हार्ड डिस्क से अब यहां कहां गया भाई, हार्ड डिस्क आइए, ये रहा हार्ड डिस्क। अब आपको कोई भी फाइल अगर ओपन करनी है तो ये फाइल कहाँ होगा स्टोर, इस हार्ड डिस्क में ही स्टोर होगा। यानी कि यहां से डाटा क्या होगा, ट्रांसफर हुआ, यानी आपने इसको क्लिक किया, ये बहुत विद इन सेकेंड में सर सारी चीजें होती है, ऐसा नहीं, ये तो मैं आपको समझा रहा हूं। तो यहां से डाटा कहां जाएगा, रैम के पास, और रैम फिर क्या करेगा, रैम इंफॉर्मेशन, यानी इस डाटा का इंफॉर्मेशन दे रहा है आपके सीपीयू को, ठीक है ना, सीपीयू को, यानी कि इसको, इस, यानी कि यहां से डाटा आया, कहां से डाटा, इस हार्ड डिस्क से डाटा आया, ठीक है, समझिएगा भाई, इस हार्ड डिस्क से डाटा आया है। आपने मान लेते पीपीटी ओपन करना था, आपने पीपीटी पे क्लिक किया तो हार्ड डिस्क को मैसेज गया पीपीटी का, क्योंकि सारी स्टोरेज, जितना भी परमानेंट स्टोरेज डाटा सब यहीं से होता है, यहीं पे होता है। तो यहां से डाटा ट्रांसफर हुआ आपका। अब ये डाटा ट्रांसफर कहां होगा, तो रैम के पास। यहां आपका रैम है मान लेते हैं, ठीक है, ये आपका रैम है। अब ये इंफॉर्मेशन डाटा कहां गया, रैम के पास। अब यहां बसेस है, बसेस के थ्रू कहां गया, इस सीपीयू के पास। अब ये सीपीयू क्या, क्या हुआ, इस सीपीयू के पास, यानी कि यहां पे आइए इस फिगर को देखिए, यानी कि सीपीयू में क्या मिल गया, इनपुट मिल गया कि पीपीटी फाइल हमें ओपन करना। अब ये सीपीयू क्या करेगा, उस पीपीटी फाइल को प्रोसेसिंग करेगा, यानी कि ओपन करने का काम करेगा, सारा इंस्ट्रक्शन वगैरह चेक कर रहा होगा। अब इसके बाद ये पीपीटी को ओपन करेगा एज ए आउटपुट, आपको यहाँ डेस्कटॉप में या मॉनिटर में देखने को मिलेगा। समझ में आया? यानी कि अब ये सीपीयू से अब आपका फायदा बस बसेस से यहाँ कनेक्शन होते हुए आपका मॉनिटर में शो होगा। समझ में आया कैसे सारी चीजें काम कर रही हैं यहाँ पे? चलिए भाई, मैंने क्या बोला एक बार फिर से इसको हम लोग करते हैं, वाइंड अप करते हैं चीजों को, बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगी फिर से। मैंने आपको ये कहा कि भाई आप computer में कोई भी काम कर रहे हैं, ठीक है ना भाई, आप computer में कोई भी काम कर रहे हैं, कोई भी काम कर रहे हैं, जैसे कि कोई भी काम करने का मतलब क्या है इसको मैं समझाता हूं। जैसे कि देखिए भाई, अभी मुझे computer में एक पीडीएफ को ओपन करना है। जैसे कि computer का आपने नोट्स पीडीएफ मैंने आपको दिया था, आप लैपटॉप में आपका इंस्टॉल है, अब आपको उसको ओपन करना था, आपने यहाँ पे क्या किया, डबल क्लिक किया, ठीक है भाई। अब ये जो आपने डबल क्लिक किया ना, ये पीडीएफ जो है आपका computer, ये कहाँ, इसका परमानेंट स्टोरेज कहाँ होगा, हार्ड डिस्क में होगा। ये हार्ड डिस्क के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, मेमोरी चैप्टर में। अब यहां से हार्ड डिस्क से ये डाटा ट्रांसफर हो गया, इसको क्या, किसको ओपन करने के लिए, इस computer के पीडीएफ को ओपन करने के लिए। अब यहां से आया, कहां पे आया भाई, ये आ गया आपके कहां पे, तो इसे हम क्या नाम देंगे, इसे हम नाम देंगे रैम के पास आएगा। अब रैम से ये डाटा कहां जाएगा, एज ए इनपुट आपके सीपीयू पे चला जाएगा। अब सीपीयू इसको क्या करेगा, प्रोसेसिंग करेगा, और प्रोसेसिंग करने के बाद आपको आउटपुट कहां मिलता है, मॉनिटर में देखने को मिलता है। यानी आपका जो computer का जो पीडीएफ ओपन हुआ वो कैसे ओपन हुआ, सबसे पहले हार्ड डिस्क में मैसेज आया, आपने जो क्लिक किया। अब ये हार्ड डिस्क ने मैसेज किसको दिया, रैम को मैसेज दिया, भैया रैम जाइए इसको ओपन करिए। देन आपके पास सीपीयू में आया वो मैसेज। अब सीपीयू ने क्या किया, उसको पहले एज ए इनपुट लिया। अब देखिए सीपीयू में भी बहुत सारी चीजें जब हम लोग पढ़ेंगे तब समझेंगे कि कैसे ये मैसेज आया, डाटा आया पीडीएफ को ओपन करने का। उसको पहले क्या करेगा, एज ए इंस्ट्रक्शन करेगा आपके इसके अंदर अर्थमेटिक बहुत सारी चीजें होती, खैर उसको साइड रखिए। सीपीयू पे आया, अब ये सीपीयू उसको प्रोसेसिंग करके ओपन करके आपको मॉनिटर में एज ए आउटपुट आपको दिखाता है। चीजें समझ में आ गया भाई? चलिए भाई ये सारी चीजें क्लियर है, ऑलमोस्ट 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 आपका बेसिक चीजें बन चुका है बहुत हद तक। अब आइए, अब देखिए आपका यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, पहले इसको पहले देख लेते हैं भाई। यहाँ पे चलिए, यहाँ मैंने कुछ चीजें लिखा है। चैप्टर का नाम है आपका main component of personal computer, ठीक है। कोई भी किताब उठाइएगा, इस टॉपिक से चीजें स्टार्ट होती है, अच्छी कोई भी ऑथेंटिक किताब ले लीजिएगा। लेकिन भाई यहाँ पे जो कंटेंट हम देंगे एकदम कंसेप्ट ओरिएंटेड, और जो भी लिखा मिलेगा एकदम देसी भाषा में। Main component of personal computer, तो देखिए जो कंपोनेंट है पर्सनल computer का, जो मैं सबसे पहले लिया हूं सिस्टम कैबिनेट का। देखिए सिस्टम यूनिट या कैबिनेट यूनिट, ये समझ पा रहे हैं ना, इसको मैं बोल रहा हूं सिस्टम यूनिट और कैबिनेट यूनिट। जिस जो बक्सा है उस बक्से के अंदर आपका मदरबोर्ड है, हार्ड डिस्क है, एसएमपीएस है। अब इस मदरबोर्ड के ऊपर सारी चीजें लगी होती है, आपके सीपीयू लगी होती है। देखिए समझिए, सीपीयू आप इस डब्बे को देख करके ही कह देते हैं भाई कि ये सीपीयू है। ना भाई ना, ये सीपीयू तो नहीं है, ये एक कैबिनेट, एक बक्सा है। इस बक्से के अंदर मदरबोर्ड होगा और इस मदरबोर्ड में यहां पे आपको सीपीयू लगे होती है। यहां आपका सीपीयू है। सीपीयू एक चिप की तरह होता है जिसे हम कहते हैं इंटीग्रेटेड चिप्स। अब इंटीग्रेटेड चिप में भी किस कैटेगरी में सीपीयू आता है वो भी आपका सवाल बनता है, वो भी मैं आपका आज क्लियर कर दूंगा।
समझ में आ गया, हार्ड डिस्क होगा, एसएमपीएस होगा। तो चलिए पहले हम एसएमपीएस को समझते हैं क्या होता है, फिर हार्ड डिस्क के बारे में बात करेंगे, फिर मदरबोर्ड के बारे में बात करेंगे। चलिए, और इसमें ही आपका सीपीयू वाला पूरा चैप्टर, बहुत सारे सवाल यहाँ बनेंगे आपके आज, और अभी JSSC CGL के पैटर्न में बहुत सवाल यहाँ पूछा गया था, इसीलिए चलिए। तो सिस्टम कैबिनेट में मैं आपको क्या बताया, तीन आपको हार्डवेयर, एक एसएमपीएस है, हार्डवेयर समझ में आ रहा है ना, एक डिवाइस है। डिवाइस मतलब जैसे कि आप अपनी मोबाइल अब क्या हाथ में उठा लीजिए, वो एक डिवाइस हो गया, ठीक है ना। तो ये कैसा डिवाइस है, सॉफ्टवेयर डिवाइस होगा या हार्डवेयर डिवाइस होगा? तो हार्डवेयर, क्योंकि आप उसे छू सकते हैं, देख सकते हैं। लेकिन इस मोबाइल में जो सॉफ्टवेयर अपलोड है, क्या उसको आप देख सकते हैं, छू सकते हैं? नहीं, तो वो क्या हो गया, एक तरह से वो सॉफ्टवेयर हो गया। क्लियर है भाई? चलिए, दूसरा आपका मदरबोर्ड पढ़ना है, तीसरा आपको हार्ड डिस्क के बारे में पढ़ना है। सबसे पहले पढ़ेंगे सर एसएमपीएस क्या होता है। तो पहले इसको समझना है हमें। देखिए एसएमपीएस क्या होता है, देखिए आपके पास जो computer है भाई, ठीक है ना, अब computer में को क्या चाहिए, आपका क्या है, computer है। अब इस computer को क्या चाहिए, चाहिए चलाने के लिए इसको क्या चाहिए भाई, इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, ठीक है ना। लेकिन जो इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, जो करंट चाहिए, उसको कौन सा करंट चाहिए, इसको डायरेक्ट करंट चाहिए, ठीक है ना, यानी कि इसे हम क्या कहते हैं, डीसी करंट चाहिए। लेकिन आपके जो घरों में जो करंट सप्लाई होता है वो होता है आपका अल्टरनेटिव करंट। अब ये अल्टरनेटिव करंट को कन्वर्ट करने का जो काम करता है वो काम करता है एसएमपीएस। मैंने क्या बोला सर, ये समझ नहीं आया आपको, चलिए कोई बात नहीं। मैंने क्या कहा सर, मैंने ये कहा कि आप जो computer यूज करते हैं ना, उस computer को इलेक्ट्रिसिटी चाहिए। computer को क्या चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट चाहिए। अब इलेक्ट्रिक करंट कौन सा, दो तरह के इलेक्ट्रिक करंट होता है, एक होता है आपका एसी और एक होता है आपका डीसी। आपका computer चलता है डीसी करंट पे और आपके घर में सप्लाई हो रही है इलेक्ट्रिक अल्टरनेटिव करंट। तो अब आपके घर में यानी होम में है आपका सप्लाई कौन सा, अल्टरनेटिव करंट। अल्टरनेटिव करंट के जस्ट जो यहाँ पे इस करंट से तो आपका computer चलेगा नहीं, तो इसलिए आपने एक डिवाइस का यूज किया जो आपका नाम होता है एसएमपीएस होता है, ठीक है। इसका फुल फॉर्म पे भी हम लोग आएंगे। अब ये एसएमपीएस क्या करेगा, इस करंट को, यानी ये जो अल्टरनेटिव करंट आ रहा था, अब इसको ट्रांसफर कर देगा किसमें, डायरेक्ट करंट में। अब ये डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट हो गया, जो आपका computer में आराम से चीजों को चला पा रहा होगा। क्लियर है भाई? चलिए, होप्स हो कि आप समझ में आ रहा होगा कि एसएमपीएस का काम क्या है। यानी अब आपको समझ में आ गया ना, जो बड़ा सा डब्बा जो रहता है उसमें एक एसएमपीएस होता है, ठीक है ना। क्या होता है उसमें, एसएमपीएस है भाई, कुछ नहीं, एसएमपीएस को अगर आपको देखना है तो गूगल कर लीजिएगा, मैं भी अभी आपको गूगल, गूगल, सॉरी, गूगल करके दिखा सकता हूँ, बट कोई मतलब नहीं है, तो आप भी कर सकते हैं एसएमपीएस का, बस गूगल करके देख लीजिएगा कि वो आपका सीपीयू के अंदर, सॉरी फिर से मैं सीपीयू, वो बॉक्स के अंदर, यानी कि इस कैबिनेट बॉक्स के अंदर, हम लोग इतने यूज टू ही होते हैं कि इसी को हम लोग सीपीयू बोल देते हैं, इसके अंदर आपको यहाँ पर एक एसएमपीएस लगा हुआ दिखेगा। समझ में आ गया ना भाई? चलिए भाई, तो यहाँ लिखा क्या मैंने, अब आइए इसके मेन मलाई पे बात करते हैं। इसका पहले तो फुल फॉर्म क्या होता है, स्विच मोड पावर सप्लाई। क्या होता है एसएमपीएस का full form, switch mode power supply. अब ये काम क्या करता है कि हमारी computer को, बोले ना एकदम देसी लैंग्वेज में चीजें मिलेगा, और इंग्लिश हिंदी मत करिएगा, computer इंग्लिश में ही पढ़ा जाता है, लेकिन फिर भी हमने सारी चीजें इसमें कोशिश की है कर देने का। तो computer जो हमारी चलती है उसको चलाने के लिए हमें डायरेक्ट करंट चाहिए होती है, लेकिन जो घरों में सप्लाई होती है वो होती है अल्टरनेटिव करंट। इसीलिए अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में बदलने के लिए हम लोग किस डिवाइस का यूज करते हैं, तो एसएमपीएस का यूज करते हैं। तो देखिए तीन सवाल यहां से बनेगा। एक तो आपसे पूछा जाएगा कि देखिए बहुत तरह से सवाल बन सकता है। पहला तो आपको इसका फुल फॉर्म, तो भाई फुल फॉर्म क्लियर हो गया ना, अलग से अब फुल फॉर्म का कोई पीडीएफ नहीं जाएगा आपको, यहां से क्लियर करते चलिए। स्विच मोड पावर सप्लाई, ठीक है ना, स्विच मोड पावर सप्लाई, ये एडवांस वर्जन अब हो गया, ठीक है ना, ये हो गया अब advance version, switch mode power supply, SMPS का full form switch mode power supply. अब आपसे पूछा जाएगा एसएमपीएस का फंक्शन, कार्य क्या है, तो ये अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करती है। नेक्स्ट तीसरा सवाल पूछा जाएगा कि ये एसएमपीएस कहां लगा होता है, मदरबोर्ड में या फिर सीपीयू में, ठीक है, या रैम में, या फिर आपके कैबिनेट बॉक्स या सिस्टम बॉक्स में। तो कहां लगा होता है भाई, ये आपका सिस्टम सॉरी सिस्टम यूनिट में या कैबिनेट यूनिट में लगी होती है, यानी जो आपका इतना बड़ा सा जो डब्बा दिख रहा है भाई, इसी के अंदर ये आपका एसएमपीएस लगा हुआ है। चौथा सवाल, एसएमपीएस कैसा डिवाइस है, हार्डवेयर है या सॉफ्टवेयर है भैया, बता दीजिए आप मुझे। तो ये आप इसको छू पा रहे हैं ना, इसको खरीद के लाइएगा लगाइएगा, इसका अलग दाम है। तो ये आपका क्या हो गया, एक हार्डवेयर हो गया, ठीक है ना। देखिए आपका computer बहुत लेटेस्ट वर्जन, जितना अच्छा फा, फास्ट काम कर सके, जितना इफिशिएंटली काम कर सके ना, ये टोटली आपका इसी सिस्टम के ऊपर, सिस्टम यूनिट कैबिनेट यूनिट के ऊपर काम करता है, यानी इस खाली डब्बे पे ही काम करता है। कि इस खाली डब्बे के अंदर जो आप मदरबोर्ड का यूज कर रहे हैं और मदरबोर्ड में जो हार्ड हार्डवेयर लगा रहे हैं वो कितना लेटेस्ट और कितना एडवांस यूज कर रहे हैं, समझ में आ गया। हार्ड डिस्क कितना अधिक स्टोरेज कैपेसिटी का आप यूज कर रहे हैं, बस यही है। अब देखिए हार्ड डिस्क को रिप्लेस कर दिया गया किससे, एस डी डी से, ठीक है ना, सॉरी एस एच डी से। अब एस एस डी को साइड में रखिए, उस पर भी हम बात करेंगे कि क्यों एस एस डी को यूज किया जा रहा है, क्लियर है, उसको भी हम बताएंगे आपको। चलिए इसको यहाँ पे इतना दूर अभी उतना ज्यादा जाने के अंदर नहीं, अभी एस एम पी एस आपका खत्म हो गया। चलिए पहला पार्ट खत्म है, एसएमपीएस का कंसेप्ट समझ में आ गया, एकदम समझ में आ गया। अब आइए मदरबोर्ड की बात करते हैं। देखिए मदरबोर्ड की जब हम बात करते हैं तो पहला तो इसका नाम से ही सवाल बनता है, इसके कई नाम है। इसका एक नाम है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। देखिए पीसीबी का मतलब क्या है, किताब में डायरेक्ट लिखे लिखा मिलेगा, मैंने यहां लिख दिया, ऐसा नहीं है भाई। देखिए पीसीबी आपको computer में इसको नहीं कहा जाता। देखिए आप किस आप जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस ले लीजिएगा, ठीक है ना, आप जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को देख पा रहे होंगे सभी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में आपको मदरबोर्ड मिलेगा। आपके पास रिमोट होगा, एसी का रिमोट उठा लीजिए, चलिए भैया टीवी का तो रिमोट होगा ही होगा, टीवी का रिमोट को थोड़ा सा ऑपरेशन करिए, खोलिएगा तो आपको ग्रीन कलर का प्लेट दिखेगा, तो उसको मदरबोर्ड नहीं कहा जाएगा। यानी कि जो मदरबोर्ड हम कहते हैं computer में जो लगा होगा ना ग्रीन कलर का जो प्लेट, उसको मदरबोर्ड कहेंगे। लेकिन एसी रिमोट में जो लगा हुआ है बोर्ड, उसको हम लोग पीसीबी का नाम देते हैं। है ये भी मदरबोर्ड है, इसीलिए तो मदरबोर्ड का अल्टरनेटिव नेम या अदर नेम हम लोग पीसीबी कहते हैं। क्लियर हो गया? अब टीवी का रिमोट हो गया या कोई खिलो, आपका बहुत एडवांस लेवल पे जो खिलौना वगैरह आता है ना, उसमें भी आपको मिलेगा ग्रीन कलर का प्लेट। वॉशिंग मशीन ले लीजिए आप, एसी ले लीजिए, जितने इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है आपको वहां पे पीसीबी के नाम से जो आपके टेक्नीशियन आएंगे वो आपका वर्ड यूज करेगा, पीसीबी खराब हो गया या पीसीबी में कोई डिवाइस चेंज करना है, कभी वो मदरबोर्ड नहीं कहेगा। computer में वाला आएगा टेक्नीशियन तो वो मदरबोर्ड का नाम यूज करेगा, समझे? तो मदरबोर्ड और पीसीबी एक ही चीज है, समझ में आ गया ना? इसका फुल फॉर्म याद रखना क्या है, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। क्लियर है भाई? प्रिंटेड सर्किट बोर्ड या इसे सिस्टम बोर्ड भी कहा जाता है, क्योंकि एक प्रकार से पूरा सिस्टम का ये एक प्रकार से बोर्ड है। मेन सारे हार्डवेयर इसमें क्या होते हैं देख पा रहे होंगे यहाँ पे इस फिगर में, सारे के सारे हार्डवेयर यहाँ पे इस पे लगे हो जाते हैं, इसलिए इसको सिस्टम बोर्ड का भी नाम दिया जाता है, ठीक है, या इसे ऑन बोर्ड का भी नाम दिया जाता है। ये पूछा गया सवाल है भैया कि अदर नेम क्या है, मदरबोर्ड का ऑन बोर्ड हो गया, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड हो गया और सिस्टम बोर्ड हो गया। नेक्स्ट इसका कलर पूछा जाएगा तो ग्रीन कलर होता है नॉर्मली। अब देखिए ब्लैक और ब्लू कलर का भी आपको मदरबोर्ड दिखेगा। ये एडवांस computer जो होता है ना, बहुत महंगे महंगे computer, उस मदरबोर्ड का कलर आपको ये ब्लैक या ब्लू कलर का मिलेगा। अब ये मदरबोर्ड क्या है, हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर? भाई सिंपल से आप उसको छू पा रहे, उठा पा रहे, देख पा रहे, तो ये क्या एक हार्डवेयर कंपोनेंट है और इसी के ऊपर लगे होते हैं आपके सीपीयू, रैम, रोम, ये सारी चीजें हार्डवेयर जो है आपका लगे होते हैं। अब ये हीट सिंक एक वर्ड आ रहा है आपको देखने को मिल रहा है। हीट सिंक का मतलब क्या, देखिए ठंडा करने के लिए जो हम लोग देखिए कूलर कूलर बोल रहे हैं, फैन आप लगाते होंगे है ना, तो फैन भी होता है और ये हीट सिंक भी करता है। ये क्या करता है ना, हीट, अब भाई देखिए computer में क्या आ रहा है, इलेक्ट्रिसिटी आ रहा है, इलेक्ट्रिसिटी आ रहा है यानी क्या, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन, यानी कि इलेक्ट्रॉन बोलने का मतलब क्या, चार्ज है। तो भाई इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है, इलेक्ट्रिसिटी आ रही तो हार्डवेयर गर्म होगा ही, यानी कि जो डिवाइस उसमें लगा वो तो गर्म होगा ही। तो गर्म हो रहा है तो अब उस जो हीट यहाँ पे जनरेट हो रही है ना, उसको हीट सिंक क्या करता है, उस हीट को फैला देता है। फैलाने से क्या हो गया, जो गर्माहट है वो थोड़ी सी कम हो जाती है। जस्ट एन एग्जाम्पल लीजिए, आप साइंस में मेरा फिजिक्स लेक्चर देखे होंगे तो लेंस चैप्टर में मैंने आपको बताया था कि एक है आपका कॉन्केव लेंस, ठीक है भाई, ये हो गया, ये हो गया आपका कॉन्केव लेंस और ये हो गया आपका कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। अब ये क्या करेगा, आपका इधर से आ रहा है तो इसको कन्वर्ज कर देगा। चलिए उतना साइंस में नहीं जाना, फिर आप कंफ्यूज हो जाइएगा, समझिए। अब देखिएगा बस दैनिक जीवन में आप क्या करते हैं, एक लेंस ले करके, ठीक है ना, यहाँ से सूर्य की किरणें आ रही है, ठीक है, अगर आप लेंस लिए हैं तो ये क्या करेगा, सारे लाइट को जो फैला करके आ रही है उसको एक जगह क्या करेगा, मर्ज कर देगा और एक कागज में आप इसको मारिएगा तो ये कागज जल जाएगा। लेकिन यही कागज को खुले आसमान में छत पे रख दीजिए, सूर्य की रोशनी फैल करके आ रही है तो ये जलेगा नहीं, गर्म होगा। उसी प्रकार से अगर हीट को हम फैला दिए तो जो हार्डवेयर, जो कंपोनेंट जो गर्म हो रही थी अब खराब होने से बच जाएगी, क्योंकि हीट फैल जाएगा, ताकि चीजें और आसान से थोड़ा ठंडा ठंडा फील कर पाएगा वो सारे हार्डवेयर।
समझ में आ गया ना भाई? चलिए इतना सा काफी है समझने के लिए हीट सिंक का कंसेप्ट। मदरबोर्ड का ये बातें हो गया। मदरबोर्ड में बहुत सारी डिवाइसेस लगी होती है, आपको रैम भी पढ़ना है, रोम भी पढ़ना है, सीपीयू भी पढ़ना है। तो चलिए अब हम लोग सीपीयू को खत्म करेंगे। सीपीयू बहुत बड़ा पार्ट है, तो सीपीयू जिसमें समझिए मदरबोर्ड कोई अलग से आप पढ़ेंगे नहीं भाई, मदरबोर्ड में ही जो हार्डवेयर लगा हुआ है ना उसके बारे ही आपको पढ़ लेना, यानी कि आपका मदरबोर्ड खत्म हो गया। जैसे कि इसमें आपका ये रैम लगा हुआ, रैम के बारे पढ़ेंगे, सीपीयू लगा, सीपीयू आज खत्म करेंगे, रोम लगा हुआ, रोम को पढ़ेंगे, इसमें हीट सिंक लगा हुआ है इसको पढ़ लेंगे। ये सारी चीजें हीट को क्या, इसको ठंडा करने के लिए। अब इधर आपका जितने भी आप माउस को लगा रहे हैं, ठीक है ना, ये रहा आपका देखिए पोर्ट बना हुआ। देखिए सीपीयू को जब आप देखेंगे ना, इस प्रकार से एक चिप होता है और इसमें इस प्रकार से इस प्रकार से पिन होते हैं, ठीक है, ये पिन होते हैं, इस प्रकार से पिन होते हैं, ठीक है भाई। ये आपको अगर यहाँ पे दिख रहा हो तो इस प्रकार से यहाँ पे पिन लगे होते हैं और उस पिन को यहाँ पे एग्जैक्ट कर दिया जाता है और ये आराम से यहाँ पे बैठ जाती है, समझ गए। तो यहाँ पे बहुत सारे पोर्ट होंगे, यानी कि अगर आप कीबोर्ड लगा रहे हैं तो यहाँ एक पोर्ट होगा, माउस का एक पोर्ट होगा, तो ये वाला सारा फंक्शन देखेगा ये मदरबोर्ड में। तो यही मदरबोर्ड में आपको पढ़ना होता है। चलिए अब आइएगा तो मदरबोर्ड में सबसे पहले आपका जो क्या लगा हुआ है, सीपीयू लगा हुआ, तो सीपीयू को पढ़ेंगे। सीपीयू को पढ़ने से पहले आपको पढ़ना पड़ता है इंटीग्रेटेड चिप्स के बारे में। अब ये इंटीग्रेटेड चिप्स क्या होता है, सबसे पहले तो इसका फुल फॉर्म एसएमपीएस का फुल फॉर्म याद है, पीसीबी का फुल फॉर्म याद हो गया ना भाई, स्विच मोड पावर सप्लाई याद रखिएगा, एकदम पूछा गया ये सब सवाल है भाई। Switch mode power supply, printed circuit board हो गया फुल फॉर्म। अब आइए आईसी चिप में आपका इसका फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड सर्किट चिप। क्या होता है इसका full form, integrated circuit chip. ये किसका बना होता है, तो ये सिलिकॉन से बने होते हैं और इसका प्रकृति नेचर कैसा होता है, अर्धचालक यानी कि सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर में अब साइंस से सीजीएल वाले भाई क्वेश्चन पूछेगा आपसे, या रेलवे का स्टूडेंट क्वेश्चन पूछेगा भाई आपसे, बीपीएससी के स्टूडेंट आपसे क्वेश्चन पूछेगा, प्रेशर टेम्परेचर का इंपैक्ट बताइएगा सेमीकंडक्टर का, ठीक है ना। अगर कोई सेमीकंडक्टर सिलिकॉन है, अगर आप टेम्परेचर इंक्रीज, या आपसे पूछा जाएगा कि ये सिलिकॉन जिसका नेचर सेमीकंडक्टर, अगर आपको इसको एज ए कंडक्टर या एज ए इंसुलेटर यूज करना है तो टेम्परेचर को क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे, डिक्रीज करेंगे। ये सब चीज हम समझाए हैं इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में, बस मैं आपको याद करवाया कि क्वेश्चन यहां से आप वहां पे भी बनाएंगे। अब अगला सवाल आपसे पूछा जाएगा कि जो चिप का जो डेवलपमेंट हुआ था किनके द्वारा, जेएस किल्बी एक नाम है, व्यक्ति है या साइंटिस्ट बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं। उन्नीस सौ अंठावन में इसकी खोज हुई थी, डेवलप किया गया था। और उन्नीस सौ उनसठ में एक और आईसी चिप का डेवलप हुआ। देखिए एक और आईसी चिप का डेवलप करने का मतलब ये है कि जो जेएस केल्वी ने जो कंसेप्ट यूज किया आईसी चिप को डेवलप करने के लिए, देखिए आईसी चिप की अगर बात करेंगे ना तो ये जो कंसेप्ट इसमें जो यूज किया गया है मेनली आपका ट्रांजिस्टर का कंसेप्ट यूज किया गया है और कैपेसिटर का कंसेप्ट यूज किया गया है।
अब आइए साइंस में। साइंस में कैपेसिटर आपने पढ़ा है ना भाई, इस प्रकार से कैपेसिटर बनाते हैं। तो कैपेसिटर क्या करता है, स्टोरेज ऑफ चार्ज, यानी चार्ज को स्टोर करता है। उसी प्रकार ये चिप भी क्या करेगा, डाटा का स्टोरेज करेगा। अब इस कैपेसिटर से कुछ कुछ क्या होते हैं, चार्ज यहाँ से निकल भी जाते हैं, यानी स्टोर करने के दौरान कुछ चीज का यहाँ पे लीक भी हो रहा है, जैसे पानी लीक करता है तो यहाँ से चार्ज लीक कर गया इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में। उसी प्रकार computer में ये जो आपका चिप है, इस चिप से कभी कभी क्या होता है ना, जो डाटा भेजते हैं वो डाटा लीक कर जाता है। अब ये जो डाटा लीक कर जाएगा ना, तो आप देखते होंगे जैसे कि आप ऑनलाइन कोई भी वीडियो देख रहे होंगे, ठीक है ना, ऑनलाइन computer में ही देख रहे होंगे, मोबाइल में ही देख रहे होंगे, तो सिंपल है भाई, आप जो डाटा देख रहे हैं सबसे पहले हार्ड डिस्क में डाटा आएगा, डाटा वहां से रैम के पास आएगा, रैम, ठीक है ना, रैम से फिर कहां जाएगा, आईसी चिप यानी कि सीपीयू के पास जाएगा। अब ये सीपीयू क्या है, एक इंटीग्रेटेड चिप है। अब ये मेनली काम किस पे करता है, कैपेसिटर और ट्रांजिस्टर, यानी कि जो डाटा है कभी-कभी डाटा लीक कर जाते हैं, और जब डाटा लीक कर जाती है तो वहां पे बफरिंग करने लगता है। वो हम और भी आगे क्लास में समझेंगे चीजों को इसको। तो ये बस अभी आप इतना समझ गए कि जो चिप है, आईसी चिप की जो बात करते हैं, ये इसका जो कंसेप्ट है इसके पीछे क्या है, ये भी याद रखिएगा भाई। अब ये नोट्स में मैंने नहीं लिखा, ये एग्जाम में शायद पूछ ले कि आईसी चिप की कौन से कंसेप्ट पे काम करता है, तो ट्रांजिस्टर और कैपेसिटर के कंसेप्ट पे काम करता है, ठीक है। तो यही कंसेप्ट को यूज किया था जेएस किल्बी और इस कंसेप्ट को यूज करके आईसी चिप को डेवलप किया। लेकिन अगले साल आपके एक व्यक्ति हैं रॉबर्ट नॉइसी, इन्होंने भी इसी कंसेप्ट पे आईसी चिप को बनाया, लेकिन इसके लिए जो इन्होंने मटेरियल इस्तेमाल किया वो सेमीकंडक्टर का, सिलिकॉन का इस्तेमाल किया था, इन्होंने एक दूसरे मटेरियल का इस्तेमाल किया, तो ज्यादा इफेक्टिव ये रहा। और आज हम लोग जो यूज करते हैं इनके द्वारा ही डेवलप किया गया आईसी चिप को। ये भी अगर पूछ लिया जाएगा तो आप याद रखिएगा, समझ में आ गया। तो दोनों जो आईसी चिप बनाए दोनों का कंसेप्ट सेम है, बस मटेरियल इन्होंने सेमीकंडक्टर लिया, तो देखा गया कि इससे ज्यादा इफेक्टिव, हाईली इफिशिएंटली चीजें काम कर रही है। अब आईसी चिप के बहुत सारे टाइप है, टोटली छह टाइप आपको याद रखना है। और यहां से आपके दो सवाल, एक तो फुल फॉर्म बनेगा और एक सीपीयू जो है किसका एग्जाम्पल है, कौन सा इंटीग्रेटेड चिप का, यहां से सवाल बनेगा। चलिए आइए भाई, बहुत अच्छे अच्छे सवाल है भाई, यहां से याद रखिएगा, बहुत अच्छे अच्छे सवाल। पहला जो आईसी चिप का जो कैटेगरी होता है, एक हो एसएसआई जिसका फुल फॉर्म है स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन, एक है एमएसआई यानी कि मीडियम स्केल इंटीग्रेशन, एक है एलएसआई यानी कि लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, एक है आपका VLSI very large scale integration. अच्छा, अब आपको समझ में आ रहा है ये क्या है, एसएसआई क्या है, मैं जो बोल रहा हूं, एमएसआई में जो बोल रहा हूं, एलएसआई में जो बोल रहा हूं, या फिर मैं अगर बोल रहा हूं वीएलएसआई, ये क्या है, ये आपका एक इंटीग्रेटेड चिप है। ये इंटीग्रेटेड चिप के कई सारे कैटेगरी है भाई, समझ में आ गया ना। एसएसआई एक इंटीग्रेटेड चिप का एक कैटेगरी है, एमएसआई एक इंटीग्रेटेड चिप का कैटेगरी है। तो ये सारे फुल फॉर्म आपको याद होने चाहिए, ठीक है।
किसी भी तरह से। तो स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन इसका आपको याद हो गया, एसएसआई का, एमएसआई का medium scale integration, LISI, LSI का लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, वीएलएसआई का वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। अब एक आइए वीएलएसआईसी लग गया बस, तो इसका फुल फॉर्म होगा very large scale integrated circuit. याद रखिएगा भाई, इंटीग्रेशन सर्किट कर देगा, कर देता है ऑप्शन में और आप उसको टिक कर देते हैं। यहां याद रखिएगा इंटीग्रेटेड सर्किट होगा। क्लियर है। हमारा जो सीपीयू है, याद रखिएगा, हमने अभी आपको बताया कि जो हम लोगों का सीपीयू है वो क्या है, एक चिप है, इंटीग्रेटेड चिप है, और वो कौन से कैटेगरी में आता है, तो वो इसी कैटेगरी में आता है। तो यहां मैंने लिख दिया है साफ साफ शब्दों में कि हमारा सीपीयू एक आईसी चिप है और ये जो हमारा सीपीयू है वो वीएलएसआईसी का ही एग्जाम्पल है। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा भाई साहब मेरे कि जो सीपीयू है वो कौन से आईसी चिप के कैटेगरी में आता है, एसएसआई में या एमएसआई में या वीएलएसआई में या फिर वीएलएसआईसी में। तो very large scale integrated circuit का ही एक एग्जाम्पल है आपका सीपीयू। यानी समझ में आया मैं क्या बोल रहा हूं? मैं ये कहना चाह रहा हूं भाई कि जो आप चिप की बात कर रहे हैं ना, सॉरी जो आप सीपीयू की जो बात कर रहे हैं ना, यानी आप जो सीपीयू सीपीयू चिल्ला रहे हैं, ये सीपीयू क्या है, एक इंटीग्रेटेड चिप है। अब ये इंटीग्रेटेड चिप कौन सा, एसएसआई, एमएसआई नहीं, एसएसआई नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये इसका एग्जाम्पल है। क्लियर हो गया। अब एक और इंटीग्रेटेड सर्किट है आपका ULSI, ultra large scale integration जिसको कहेंगे। अब जितने भी रोबोटिक वगैरह जो बन रहा होता है ना, उसके अंदर यही, ये बहुत हाईली एडवांस्ड इंटीग्रेटेड चिप है जो इसमें इस्तेमाल किया जाता है। अभी आप एआई का नाम सुन रहे होंगे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मतलब कि एक प्रकार से computer जो पूरी तरह से इंसान है बैठा हुआ है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है, एक प्रकार से पूरा इंसान का ही रूप ले लिया है ना एक प्रकार से। तो इंसान का रूप एक computer में आप देख सकते हैं, इससे में भी आपका ये अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन का यूज होता है। अगर एग्जाम में पूछ ले तो भाई याद रखिएगा, हाईली एडवांस, ठीक है ना, ये इंटीग्रेटेड चिप है। अब देखिए धीरे धीरे ये सारी चीजें आपका यहाँ पे आते गया सिस्टम में। अब ऐसे समझिएगा कि जैसे कि मान लीजिए मैं अब आपको दिखाता हूं जस्ट एन एग्जांपल, यहां मैं लिख रहा हूं अपना नाम अभिषेक, ठीक है। अब मैं इस अभिषेक को मिटाऊंगा एक तरीके से, अभी मैं आपको दिखाता हूं, एक तरीके से मैं अभी मिटा रहा हूं, ठीक है। देखिए एक तरीके से मिट गया। अभी मैं फिर से लिख रहा हूं इसको, समझिएगा भाई ये चीजों को। अब मैं इसको फिर से मिटा रहा हूं, अब देखिएगा, अब मैं मिटा रहा हूं तब देखिएगा, अब मैं मिटा रहा हूं उसको देखिए, अब इस मिटाने में टाइम लग रहा है या नहीं लग रहा। तो अब ये चीजें क्या थी, ये पहले ये पुरानी चीजें खोज हुई। अब इसको एडवांस बनाने के लिए अभी मैंने जो आपको तरीका दिखाया था, यानी इसको मैं मिटा रहा हूं, अब देखिएगा कितना फटाक से एक बार में बस टच किया मिट गया। तो ये एडवांस, तो ये सारी चीजें चीप धीरे धीरे एडवांस वर्जन बनते गई, बनती गई, बनते गए, बनते गए, और ये अभी सबसे एडवांस जो रोबोट या एआई में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में यूज होता है। समझ में आए? क्योंकि भाई हम तो इतने मतलब बुद्धिजीवी तो होते नहीं ना, धीरे धीरे चीजों को करते करते प्रैक्टिकली चीजों को नॉलेज लेते लेते ही हम लोग आगे और भी रिसर्च करते हैं, और भी चीज़ों को और भी सुगम बनाते हैं, आसान बनाते हैं। हाँ चलिए अब आइए बात करेंगे सीपीयू का। तो सीपीयू आप समझ गए, सीपीयू क्या है? सीपीयू एक इंटीग्रेटेड चिप है। कौन से इंटीग्रेटेड चिप का उदाहरण है? तो वीएलएसआईसी का। ये आपको याद हो गया वीएलएसआईसी का, very large scale integrated circuit. चलिए आप सीपीयू का सबसे पहले फुल फॉर्म याद रखिएगा, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कहते हैं, केंद्रीय निष्पादन इकाई। इसका अलग नाम है एक प्रोसेसर, इसे माइक्रो प्रोसेसर भी कहा जाता है और इसे ब्रेन ऑफ computer भी कहा जाता है। ये सारा नाम याद रखिएगा, ये कोई नाम से भी आपका सवाल बन सकता है। अब याद रखिएगा सिंपल सा, देखिए अब आपको अब आपको रटना नहीं पड़ रहा होगा कि हार्डवेयर है या सॉफ्टवेयर है। सिंपल सा बात है, सीपीयू भाई ग्रीन कलर का जो मदरबोर्ड है उसके ऊपर लगा होता है, उसको हम लोग छू सकते हैं, आके खुद से हाथ से लगाते हैं। आप घर में खुद से रेडी कर सकते हैं उस सिस्टम कैबिनेट यूनिट को। आप जितना लेटेस्ट सीपीयू को लाइए, सीपीयू को लगाइए, हार्ड डिस्क का हाईली स्टोरेज कैपेसिटी के लाइए, खुद से लगाइए, तो खुद से आप घर में काम कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि वो डब्बा बस आपके पास होना चाहिए, मार्केट से एक एक करके जैसे जैसे पैसा हो रहा है आप उसको खरीद के लाइए और बनाते चलिए अपने सिस्टम को हाईली क्वालिफाइड। तो उसी प्रकार से सीपीयू क्या है आपका, एक हार्डवेयर डिवाइस है, सॉफ्टवेयर नहीं है, हार्डवेयर है। क्यों? ये सब बहुत इजी इजी क्वेश्चन पूछा है भाई एग्जाम में, और इसको स्टूडेंट रटते हैं और एग्जाम में कंफ्यूज रहते हैं कि हार्डवेयर है, सीपीयू या सॉफ्टवेयर है। तो भाई सीपीयू को तो ग्रीन कलर के जो प्लेट में मैंने आपको दिखाया कि खुद से आप देख पा रहे हैं, लगा पा रहे हैं, तो वो क्या है भाई, आप उसको हार्डवेयर का नाम देंगे जो मदरबोर्ड में लगा होता है। CPU as a input data, अब देखिए मैंने आपको बताया था, चलिए इसको पहले पढ़िएगा, मैंने लिखा है CPU as a input data या फिर इंस्ट्रक्शन को या प्रोग्राम को रैम से लेती है, उसको फिर प्रोसेसिंग करती है और उसके बाद आउटपुट के रूप में रूपांतरण। देखिए मैं क्या यहाँ पे लिखा हुआ हूँ उसको समझिएगा। मैंने ये कहा कि रैम से पहले यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ हार्ड डिस्क, ठीक है। अब देखिएगा ये जो मैं आपको यहाँ पे अभी तक इतना जो ये जो आप देख पा रहे हैं ना, ये स्ट्रक्चर, ये आपका कहाँ है, रैम और सीपीयू, ये आपके मदरबोर्ड में लगा हुआ होगा, ठीक है ना, ये मदरबोर्ड में लगा होगा। ये हार्ड डिस्क उस सिस्टम कैबिनेट में लगा होगा, डेस्कटॉप तो मॉनिटर आपके पास दिखता है सामने जो आपके टेबल चेयर के ऊपर रखा हुआ होगा। तो ये हार्ड डिस्क कहाँ है, सिस्टम कैबिनेट के अंदर। ये रैम, ये सीपीयू किसके अंदर ऊपर लगा होगा, मदरबोर्ड, और ये मदरबोर्ड सिस्टम या कैबिनेट यूनिट के अंदर लगा होगा। क्लियर ना? तो देखिए ये हार्ड डिस्क में सारा डाटा स्टोरेज होगा। अगर आपको कोई पीपीटी फाइल ओपन करनी है या सिंपल सा कोई पीडीएफ हमारा ही focus study with abhi का ओपन करना होगा तो आप उसमें डबल क्लिक करिएगा तो ये सारा चीज का जो स्टोरेज कहाँ होता है, परमानेंट स्टोरेज इस हार्ड डिस्क में होता है। यहां से डाटा ट्रांसफर हुआ, इस रैम के पास आया, अब इस रैम से डाटा एज ए इनपुट आपके सीपीयू में जा रहा है, तो वही मैंने लिखा है CPU as a input data को, या इसको डाटा भी नाम दे सकते हैं या इंस्ट्रक्शन बोल सकते हैं या फिर इंफॉर्मेशन बोल सकते हैं, कुछ भी नाम बोल सकते हैं, computer में प्रोग्राम भी इसे बोला जाता है। तो इंस्ट्रक्शन रैम से ले लिया, ठीक है ना, कहाँ से आया, हार्ड डिस्क से आया। उसके बाद उसको क्या किया, प्रोसेसिंग। देखिए ये प्रोसेसिंग करेगा उस पीडीएफ फाइल को, ठीक है ना, प्रोसेसिंग करेगा यानी उसको ओपन करेगा और एज ए आउटपुट आपको वो डेस्कटॉप में दिखाई देगा, आउटपुट के रूप में वो आपको रूपांतरण करके डेस्कटॉप में देखने को मिलता है।
चीजें क्लियर है भाई, सारी चीजें स्मूथ वे में अभी तक समझ में आ रही है ना। ये सारा सवाल है आपका, कितना सवाल मैं आपका करवा दिया हूं ये मुझे भी नहीं पता, लेकिन बस इतना याद रखिएगा, चीजें समझते जाइएगा। अगर चीजें समझ पा रहे होंगे तो भाई चीजें बहुत आराम से आप एग्जाम में क्रैक करिएगा, हंड्रेड परसेंट स्कोर computer में करके आइएगा बस। अब आइए computer सॉरी सीपीयू में ना तीन पार्ट होते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से भर भर के सवाल बने हैं आपके। और अभी लेटेस्ट सीजीएल का पेपर देखिएगा ना तो यहाँ से सवाल बना आपका, दिखाऊंगा मैं आपको। तीन पार्ट होते हैं सीपीयू के, सेंटर प्रोसेसिंग यूनिट के, एक होते हैं एएलयू। पहले तो इसका फुल फॉर्म से ही क्वेश्चन बनता है, arithmetic logical unit, CU control unit, MU memory unit. चलिए क्लियर है, यानी क्या, जैसे कि ये आपका सीपीयू हो गया भाई, ठीक है, सीपीयू है, और यहाँ पे मैं इसको पिन बना दे रहा हूँ इस प्रकार से, छोटा छोटा पिन इस प्रकार से बना होगा। और ये सीपीयू जो होगा आपका, ये कहाँ लगा होगा, आपके मदरबोर्ड में लगा होगा, समझ में आ रहा है ना भाई। और मदरबोर्ड कहाँ लगा होता है आपका, सिस्टम यूनिट कैबिनेट यूनिट में। और सिस्टम यूनिट कैबिनेट यूनिट में और क्या लगा होगा आपका, हार्ड डिस्क लगा होगा। और क्या लगा होगा, एसएमपीएस लगा होगा। एसएमपीएस कहने का मतलब क्या है कि computer को इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, और इलेक्ट्रिक जो चाहिए इलेक्ट्रिसिटी, उसको कौन सा अल्टरनेटिव करंट नहीं, डीसी करंट चाहिए, तो वो एसएमपीसी क्या करता है, उस अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करता है। तो ये जो आप देख पा रहे होंगे सीपीयू, ये सीपीयू में इसको मिटा लेते हैं फिर उसको दिखा नहीं पाएंगे। यहाँ पे तीन मैं आपको बॉक्स बना दे रहा हूँ, ठीक है, इसका विभाजन कर रहा हूँ। ये हो गया विभाजन एक, ये विभाजन, ये हो गया आपका ए एल यू, ये हो गया आपका सी you control unit, ये हो गया आपका मेमोरी यूनिट, ठीक है। अब इधर से आया इंफॉर्मेशन कौन दे रहा है, ये आपका रैम आया डाटा, ठीक है, और इधर से आप आउटपुट दीजिएगा और ये क्या करेगा, प्रोसेसिंग करने का काम करेगा, ठीक है। ये समझ में आ रहा है यहाँ तक चीजें। चलिए इसको यहीं पर रहने दीजिए। ये फिगर इस प्रकार से आपका सीपीयू में होता है। देखिए अब ये चीज, अब सीपीयू का अंदर चीज वाला आपको नहीं दिख रहा है, ठीक है ना, सिंपल सी बात है, लेकिन ये सीपीयू तो आपको दिख पा रहा है ना। तो ये आपका तीन पार्ट ये मैंने आपको दिखा दिया, जो आप नहीं देख पाते ये आपको मैंने दिखा दिया, ए एल यू, सी यू और एम यू. चलिए अब एक एक करके सारी चीजों को पढ़ते हैं, यहाँ से सवाल बनता है। ए एल यू का सबसे पहला फुल फॉर्म देखिएगा, अर्थमेटिक यानी कि अंक गणितीय, लॉजिकल यानी तार्किकी, ठीक है ना, ये ऑपरेशन को सॉल्व करता है। यानी कि जो अब आप computer में गुना भागा जोड़ घटाओ, ये हो गया अर्थमेटिक। अब कोई चीज बड़ा है या छोटा है या इक्वल है, ये सभी क्या है, एक तार्किक, ये रीजनिंग है, ठीक है। तो ये सारी काम जो करेगा वो, जो आपने मान लीजिए आपने computer में एक काम करना है, दो गुना दो करवाना था, यानी टू इंटू टू मल्टीप्लीकेशन करवाना था, तो क्या हुआ, सबसे पहले सबसे पहले आपने कैलकुलेटर को ओपन किया होगा computer में, तो कैलकुलेटर को जैसे ओपन किया तो हार्ड डिस्क में ये डाटा गया, हार्ड डिस्क डाटा को भेजा रैम को, अब रैम डाटा को भेजेगा कहाँ, एमयू में, सीयू होते हुए ये यहाँ आएगा, एएलयू उसको क्या करेगा, प्रोसेसिंग करेगा, दो गुना दो, और आपको ये डेस्कटॉप में दिख जाएगा एज ए आउटपुट। समझ में आ गया भाई, समझ में आ रहा है ना कैसे चीजें चल रही है अब आपको। चलिए भाई अब आगे बढ़ते हैं।
तो ये हो गया एएलयू का काम खत्म, बस इतना ही। यहां से सवाल बनता है, बना भी है और बनेगा भी। इसका काम क्या है? अर्थमेटिक यानी अंकगणितीय लॉजिकली ऑपरेशन को सॉल्व करना। अब आइए दूसरा जो बॉक्स मैंने दिखाया था कंट्रोल यूनिट का, यानी कि सीयू, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला तो देखिए Computer का जितना भी कार्य समझिए, सभी कार्यों का नियंत्रण यही रखता है, ठीक है ना। जितने भी हार्डवेयर हो गए और जितने भी सॉफ्टवेयर, उनके बीच में एक समा, समन्वय, ठीक है ना, सामंजस्य, यानी कि सभी के बीच में कोऑर्डिनेशन करने का काम यही कंट्रोल यूनिट, नाम ही है कंट्रोल यूनिट। सीपीयू का अंदर ये हार्डवेयर है सीयू, कंट्रोल यूनिट। अब देखिए अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ये अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट हार्डवेयर है या सॉफ्टवेयर है, तो देखिए ये आपका हार्डवेयर नहीं है भाई। अब आप बताइए क्यों नहीं है? ये एएलयू को आप देख पा रहे हैं, नहीं देख पा रहे हैं ये, लेकिन इसलिए एग्जाम में कभी नहीं पूछता है कि एएलयू हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर। बस मैं आपको ऐसे समझा रहा हूं, ये एएलयू इसके अंदर लगा हुआ है, है तो हार्डवेयर ही। जैसे समझिए जस्ट एन एग्जाम्पल कि आप घर बना है, ठीक है ना, घर बना होगा आपका दीवार में। अब दीवार में क्या बनाया हुआ है तो आपने उसको प्लस्तरा कर दिया। प्लस्तरा करने के लिए आपने क्या यूज किया? सीमेंट यूज किया भाई। सीमेंट में बालू भी लगा है, तो वो बालू अभी आपको दिख रहा नहीं दिख रहा, बट वो बालू दिखता तो है ना, आप हाथ में उठाइएगा तो दिखेगा, लेकिन वो दीवार में नहीं दिख रहा। उसी प्रकार इस सीपीयू में आपका ई ए एल यू नहीं दिख रहा होगा। क्लियर है भाई? तो ये एएलयू अगर पूछ लिया जाएगा कैसा कंपोनेंट है सीपीयू में, समझिएगा ध्यान से, क्वेश्चन पूछने का तरीका क्या मैं पूछ रहा हूं कि जो आर्टी अर्थमेटिक लॉजिकल जो यूनिट है, ठीक है ना, अर्थमेटिकल लॉजिक यूनिट जो है, जो सीपीयू में होती है, वो एक हार्डवेयर है या नहीं है? तो आप बोलिएगा नहीं है। लेकिन अगर मैं सवाल ऐसे पूछूं कि अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट एक हार्डवेयर है, तो यस बिल्कुल हार्डवेयर है, तभी तो उसको हम लगा रहे हैं सीपीयू के अंदर, समझ गया ना भाई। अब उसको आप मार्केट से उठा के ला के लगा रहे हैं तो वो एक हार्डवेयर ही है ना। हाँ, सीपीयू के अंदर वो हमें नहीं दिखता, इसलिए सीपीयू के केस में अगर पूछा जाएगा तो वो आपका हार्डवेयर नहीं होगा, समझ गए। तो क्वेश्चन कैसे पूछ रहा है वो आपको समझना है। तो चलिए देख, तो इसका काम समझ में आ गया, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर के बीच समझ में, यानी कि Computer के जितने भी कार्य हो उसका नियंत्रण करने का काम कौन करेगा, तो ये कंट्रोल यूनिट ही करता है। अब देखिए, अब जो आप यहां से आपका जो रैम से जो भी चीजें आई, रैम के पास जो डाटा आया है, हार्ड डिस्क से जो भी डाटा आया है, ये सारा डाटा इंफॉर्मेशन को सूचीबद्ध अरेंज करके ये अपने पास रखता है कंट्रोल यूनिट। यानी कि जो भी कार्य इस सीपीयू को करना है वो सारा लिस्ट बना करके कौन रखता है, तो कंट्रोल यूनिट रखता है। इसलिए यहां मैंने लिखा भी है इस पॉइंट को, ये सब सारा सवाल स्टेटमेंट में पूछ लेगा भाई, आप समझ पा रहे होंगे अभी चीज को तो ही बना पाइएगा, नहीं तो फिर ये सब सवाल नहीं बनेगा आपसे कभी। ये रट लीजिएगा नहीं बनेगा, कोई नोट्स पढ़ लीजिएगा नहीं बनेगा, जब तक समझिएगा नहीं। तो मैंने ये बोला कि सीपीयू को जो भी कार्य करना है, ठीक है ना, सीपीयू कोई भी कार्य करेगा तो उस कार्य का जो एक लिस्ट बनाएगा, मतलब आप किताब को पढ़ेंगे तो एक इंडेक्स बना हुआ ना, लिस्ट बना हुआ, तो वो लिस्ट बना के रखने वाला कौन है, सूची होती है, उसकी एक सूची बनी होती है कि सीपीयू को क्या क्या कार्य करना है। तो वो सूची ठीक है ना, उस कार्य को सीपीयू करती है, तो वो कौन सूची बना के रखता है? ये आपका कंट्रोल यूनिट ही बना के रखता है। इसीलिए कंट्रोल यूनिट को नर्वस सिस्टम भी कहा जाता है computer का। पूछा जाएगा आपसे तो जवाब दे दीजिएगा। सीपीयू के पास सबसे पहले जो भी डाटा या इंस्ट्रक्शन आती है उसको रीड करने की जिम्मेवारी सबसे पहले कंट्रोल, यानी कि जो यहां से डाटा आया है भाई आपका, ठीक है ना, ये जो आपके पास डाटा आ रही है कहां से, रैम के पास से जो आपके पास डाटा आ रही है, तो इसको सबसे पहले रीड करने का काम कौन करेगा? तो रीड करने का काम कौन करेगा? तो आपका सीयू यानी कि कंट्रोल यूनिट करेगा। यानी कि यहां से जो भी डाटा आया है, यहां से जो डाटा आया इसके पास आया कंट्रोल यूनिट, उस डाटा को क्या करेगा, रीड करेगा। एंड then read करने के बाद इस सीपीयू को कैसे प्रोसेसिंग करना है ये सारा ये आपको क्या करेगा, कमांड देगा, और ये सीपीयू उसको फिर प्रोसेसिंग करके आपको आउटपुट देती है। समझ में आया? ये आपका इनपुट लिया इधर रैम से। तो कंट्रोल यूनिट के बारे में फिर से रिवीजन करते हैं एक एक करके। चलिए, सबसे पहले कंट्रोल यूनिट, सीयू का मतलब समझ में आ रहा है, control unit full form. CPU को जो भी कार्य करना है उसका एक लिस्ट जो बना हुआ था है, वो लिस्ट बना हुआ था कहाँ, कंट्रोल यूनिट में ही, और उसके लिस्ट के अकॉर्डिंग ही सीपीयू फंक्शन करता है। कंट्रोल यूनिट को नर्वस सिस्टम भी कहा जाता है। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच समन्वय स्थापित करता है। सीपीयू के पास जो भी डाटा इंस्ट्रक्शन आता है उसको सबसे पहले रीड करने की जिम्मेवारी सबसे पहले सीयू की होती है। पूछेगा आपसे एग्जाम में कि रैम से जो भी डाटा सीपीयू के पास जाती है वो सबसे पहले रीड कौन करता है, एएलयू, सीयू या एमयू? हवा नहीं आएगा सारे स्टूडेंट्स को, लेकिन जो पढ़ेंगे वो बनाएंगे। सीयू पहले रीड करती है। computer के सभी कार्यों को नियंत्रण कौन रखता है, तो सीयू रखती है। कंप्लीट। तीसरा जो विभाजन है एमयू, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और यहां से सवाल बनेगा आपका। देखिए मेमोरी यूनिट कुछ अलग से नहीं होता, ये एक ग्रुप होता है। किसका ग्रुप होता है, रजिस्टर का। जैसे कि ये आप यहाँ पे सीपीयू में आपको जो एमयू मैं यहाँ पे दिखा दिया ना, ऐसे नहीं, इसमें बहुत सारे रजिस्टर होंगे, ऐसे यहाँ पे सात रजिस्टर होंगे ऐसे, ठीक है ना, सात रजिस्टर होंगे, और इसी सातों रजिस्टर के समूह को ही एमयू कहा जाता है, यानी मेमोरी यूनिट कहा जाता है। क्लियर है? तो ये पूछेगा कि रजिस्टरों के समूह को क्या कहा जाता है, एएलयू, एमयू या फिर सीयू, तो मेमोरी यूनिट कहा जाता है, यानी कि group of register is called MU, यानी memory unit, set of register. ठीक है, चलिए आगे। सीपीयू में देखिए जो डाटा या इंस्ट्रक्शन या जो प्रोग्राम आई है उस डाटा को जहां रखा जाता है उसको क्या कहते हैं, रजिस्टर कहते हैं। देखिए यहां से क्या हुआ आपका, ये हार्ड डिस्क से आपका इंफॉर्मेशन आया रैम के पास, रैम से जो इंफॉर्मेशन आया कंट्रोल यूनिट ने क्या क्या लिस्ट बनाया, सबसे पहले रीड किया। अब रीड करने के बाद अब वो डाटा को तो भाई देखिए एक डाटा आया, दूसरा इंस्ट्रक्शन आया, आप एक काम कर रहे साथ साथ दूसरा भी काम करने लगते हैं, तो वो सारे इंफॉर्मेशन को अब कहीं ना कहीं तो स्टोर करना होगा, तो एक टेम्प्रोरी अस्थायी रूप में इंस्टॉल कहाँ पे स्टोर किया जाता है? एमयू में किया जाता है। एमयू क्या है? आपका सेट ऑफ रजिस्टर है। तो उस रजिस्टर का नाम पूछिएगा कहां पे डाटा को स्टोर किया जाता है, तो अभी मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि यार ये स्टोरेज जो होता है वो कैसा है? टेम्पोररी होता है, अस्थाई होता है। ये सब इंपॉर्टेंट वर्ड मैं बता रहा हूं। ये अस्थाई क्यों? क्योंकि फिर तुरंत तो उस इंफॉर्मेशन को ये सीपीयू प्रोसेसिंग करके एज ए आउटपुट बाहर दे देता, आपके मॉनिटर में आपको दिख रहा होता है। समझ में आ गया? जैसे कि यहां पे मैंने क्या लिखा है, आइए, ये क्या है? सेट ऑफ रजिस्टर है। मेमोरी यूनिट क्या है? कई ग्रुपों का, ये रजिस्टरों का एक समूह होता है, ठीक है। इसके बाद मैंने बताया कि सबसे पहले सीपीयू में जो डाटा या इंस्ट्रक्शन, ठीक है ना, सीपीयू में जो डाटा या इंस्ट्रक्शन या जो प्रोग्राम आया उस डाटा को जहां रखा जाता है उसको क्या कहेंगे? रजिस्टर कहते हैं। अब ये समझ में आया, यानी कि मेमोरी यूनिट में क्या है? सात रजिस्टर है। मैं अभी नाम बताऊंगा सातों रजिस्टर का। उस सातों रजिस्टर में एक रजिस्टर है एमबीआर, मैं अभी बताऊंगा आगे। वहीं पे जो डाटा आएगा उसको वहां पे स्टोर करके रखा जाएगा टेम्प्रोरी के लिए, ठीक है ना। फिर उस डाटा को प्रोसेसिंग सीपीयू करके एज ए आउटपुट आपको डेस्कटॉप में दिखाई दे देता है। समझ में आ गया? तो टेम्प्रोरी अस्थायी समय के लिए रखा जाता है। तो ये आपका पॉइंट याद रखना, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आपसे पूछा जाएगा computer का वो कहाँ पे, ठीक है ना, वो प्लेस, यही सवाल शायद पूछा भी था एसएससी ने कि वो प्लेस कहाँ है जहां पे अस्थायी समय के लिए, कुछ समय के लिए सबसे पहले स्टोर किया जाता है। अस्थायी वर्ड यूज किया गया तो यानी रजिस्टर नाम देना आपको, ठीक है, क्योंकि वो डाटा को फिर प्रोसेसिंग करके आउटपुट के रूप में आपको बाहर दे देना है, सीपीयू देगा। अच्छा, सीपीयू की स्पीड पूछा जाएगा किसमें मापा जाता तो हर्ट्ज में मापा जाता। अब आइए एमयू में मैंने कहा कि जो सेट ऑफ रजिस्टर होता है यानी कि रजिस्टरों का समूह होता है, तो सात रजिस्टर होते हैं। पहला एमबीआर, एमडीआर भी कहते हैं, आईबीआर, सारा फुल फॉर्म आपका पूछा गया हुआ है। आईबीआर मतलब instruction buffer register, memory data register या मेमोरी बफर रजिस्टर। यानी ये जो आप देख पा रहे हैं सीपीयू, ये आपका जो सीपीयू है, ठीक है, ये ए एल यू हो गया, ये सी यू हो गया। अब ये आपका क्या है, एम यू हो गया आपका, ठीक है ना। एम यू में आपका रजि, आपका बहुत सारे रजिस्टर, सात दो तीन चार पाँच छः सात रजिस्टर है। साथ में ये जो आप देख रहे हैं इसको हम नाम दे रहे हैं एम बी आर का, ठीक है ना, एम बी आर का, यानी ये आपका एम बी आर लगा हुआ है। एम बी आर को और क्या नाम दे सकते हैं, एम डी आर भी बोल सकते हैं, आई बी आर भी बोल सकते हैं, यानी कि instruction buffer register, memory data register, memory buffer register, ठीक है। अब इसका काम क्या है समझिएगा। देखिए कंट्रोल यूनिट, यहां मैंने लिखा है कि कंट्रोल यूनिट, समझ में आ रहा है ना, कंट्रोल यूनिट कौन सा कंट्रोल यूनिट, ये वाली कंट्रोल यूनिट जो सबसे पहले डाटा को ये रीड करता है और सूचीबद्ध बना के रखता है। तो कंट्रोल यूनिट में जो डाटा को ये रीड किया है, ठीक है ना, और सीपीयू के पास प्रोसेसिंग के लिए जो भेजता है वो डाटा रजिस्टर में एमबीआर में स्टोर होता है। मतलब कि जो सीपीयू से, देखिए यहां से जो डाटा आया है रैम से, ठीक है ना, रैम से यानी कि हार्ड डिस्क है, हार्ड डिस्क का डाटा आया रैम के पास, रैम से जो डाटा आया सीपीयू ने उसको लिस्ट बनाया। अब भाई बहुत सारे इंफॉर्मेशन आ रहा है तो एक इंफॉर्मेशन को प्रोसेसिंग करेगा, बाकी को क्या किया जाएगा, स्टोर किया जाएगा। स्टोर कहाँ किया जाएगा, इस एमबीआर में। समझ में आया? कौन से रजिस्टर में, तो रजिस्टर बोलेगा तो आ, मतलब रजिस्टर ऑप्शन रहेगा तो रजिस्टर टिक करेगा, अगर रजिस्टर में नाम पूछ लेगा तो एमबीआर रजिस्टर में, ठीक है।
क्लियर है कि नहीं बताइएगा, है ना भाई। अब जैसे कि मान लीजिए आप ऑनलाइन वीडियो देख रहे हैं, ठीक है ना, ऑनलाइन मूवी देख रहे हैं, मैच देख रहे हैं, तो यहाँ से हार्ड डिस्क में आया आपका, ठीक है ना, वेब ब्राउजर ओपन किया आपने, इंटरनेट स्पीड अच्छी है तो यहाँ से डाटा आया, इस एमबीआर में भी डाटा आ रहा है, स्टोर होते जा रहा है। अब स्टोर हो रहा है, ये फटाफट इस कंट्रोल यूनिट में भेजा, कंट्रोल यूनिट को आ, ये कहाँ सीपीयू में, सीपीयू को प्रोसेस करके आपको एज आउटपुट वीडियो दिखा रहा। अब यहाँ पे मान लीजिए इंटरनेट स्लो हो गया आपका, इंटरनेट स्लो हो गया तो यहाँ से डाटा आना भी स्लो हो गया। अब डाटा आने स्लो हो गया तो ये जो एमबीआर है आपका ये वाला, यहाँ पे भी डाटा कम आ रहा है, स्टोर कम हो रहा है भाई, स्टोर कम हो रहा है तो प्रोसेसिंग या सीपीयू नहीं कर पा रहा है, तो यहाँ पे वीडियो आपका लैग करता है या फिर वीडियो आपका गोल गोल घूमने लगता है, क्योंकि भाई डाटा जो आ रहा है ना यहाँ स्टोरेज हो नहीं पा रहा है। एज ए टाइम पे फिर ये स्टोर हो जाएगा तो फिर से थोड़ा सा वीडियो चलेगा, फिर फिर बफरिंग करने लगे, तो बफरिंग का कंसेप्ट भी क्लियर है। चलिए भाई, सेट ऑफ रजिस्टर है आपका एमयू क्लियर हो गया, जिसमें से एक रजिस्टर क्लियर हो गया, एमबीआर आईबीआर भी इसका नाम देते हैं, फुल फॉर्म याद हो गया होगा, एमडीआर भी कहते हैं, इंस्ट्रक्शन बफर रजिस्टर, इसलिए तो नाम देखिए बफर है, register, memory data register, memory buffer register. तो सबसे पहले जो डाटा को स्टोर किया जाता है अस्थायी रूप में कहाँ, रजिस्टर में, और रजिस्टर में कहाँ, तो एमबीआर में। देखिए यहाँ मैंने लिखा है कि कंट्रोल यूनिट में, यानी कि ये जो आप देख पा रहे होंगे ये ए एल यू हो गया, ये आपका सी यू हो गया, और ये आपका एम यू में बहुत सारे रजिस्टर है। तो यहाँ पे क्या आया भाई, डाटा आ रहा है, ये सबसे पहले रीड करता है, सूची बनाएगा ये कंट्रोल यूनिट। हाँ, तो इसके बाद यहाँ पे अब कहीं इतना सारा इंफॉर्मेशन तो उसको स्टोर करने का तो एक जगह होना चाहिए ना कहीं। अब जैसे मूवी देखने गए हैं तो मूवी देखने गए, मूवी खत्म होगा तब तक बाहर में भी और लोग हॉल में, हॉल एक क्या हो गया, एक तरह से आपका एमबीआर हो गया, जहां पे लोग स्टोर खड़ा, लेकिन थोड़े देर के लिए, जैसे ही वो हॉल खत्म खाली होगा, यानी यहाँ पे एक डाटा प्रोसेसिंग होगा, तुरंत यहाँ पे दूसरा आ जाएगा। समझ में आ रहा है, जैसे आते जाएगा यहाँ पे आपको आउटपुट एज अ मॉनिटर दिखते जाएगा। तो डाटा को रीड कर सीपीयू के पास प्रोसेसिंग के लिए भेजती है, वो डाटा रजिस्टर में एमबीआर में स्टोर होती है। समझ में आ गया। अब आइए दूसरा रजिस्टर एमएआर, यानी कि ए आर, इसका फुल फॉर्म पहले याद करिए क्या है, memory address register, address register. अब यानी कि इसका मतलब ये है कि देखिए ये जो आपके पास सीपीयू है, ये आपका ए एल यू हो गया, ये आपका सी हो गया, यहाँ पे सात रजिस्टर है, ठीक है, ये एम बी आर हो गया। अब इसके बाद ये दूसरा रजिस्टर जो अभी आप पढ़ रहे हैं ए आर या फिर एम ए आर, इसका काम क्या, देखिए डाटा जो एम बी आर में स्टोर हुई है वो डाटा इंस्ट्रक्शन किस हार्डवेयर कंपोनेंट्स आई है उसका एड्रेस को सीपीयू के अंदर में होल्ड करती। मतलब ये कि भैया ये जो डाटा आया है, इस डाटा को जो एमबीआर ने स्टोर किया है, रैम है, यहाँ से हार्ड डिस्क से जो आया है ये डाटा, अब ये डाटा कहाँ से आ रहा है, किस कंपोनेंट से, किस हार्डवेयर से आ रहा है, उसका एड्रेस कौन रखेगा होल्ड, वो जानकारी ये रखता है। सी भाई सीपीयू को तो ये सारा जानकारी होना चाहिए ना, तो सीपीयू का वह कौन सा डिवाइस है, तो सीपीयू में एक एमयू यानी कि सेट ऑफ रजिस्टर होता है, और वो कौन सा रजिस्टर, तो वो रजिस्टर का नाम है ए आर, यानी कि एड्रेस। देखिए नाम में ही लिखा लिखा हुआ एड्रेस रजिस्टर, यानी जो डाटा आ रहा है उसका एड्रेस, यानी वो कौन सा कंपोनेंट से आ रहा है, ठीक है भाई, वो इंफॉर्मेशन, वो इंस्ट्रक्शन कौन सा हार्डवेयर से आ रहा है, ये जानकारी आपकी कौन रखती है, एमएआर या एआर रखता है। तो डाटा जो एमबीआर में स्टोर हुआ है, टेम्प्रोरी जो स्टोर हुआ है, वो डाटा इंस्ट्रक्शन किस हार्डवेयर कंपोनेंट से आई है, मान लीजिए माउस से आया या कीबोर्ड से आया है, तो ये जानकारी आपका कौन रख रहा है, एमएआर एआर रख रहा है। तो उसकी एड्रेस को सीपीयू के अंदर, सीपीयू के अंदर वो कौन है जो डिवाइस, आपका नाम पूछेगा तो याद रखिएगा रजिस्टर है, वो एमएआर रजिस्टर या एआर रजिस्टर का नाम देंगे आप। चलिए भाई क्लियर है, होप सो आपको इतनी चीजें बहुत अच्छे से चीजें समझ में आ गई होगी अभी तक। अब आइए तीसरे रजिस्टर के पास। तीसरा रजिस्टर आपका पीसी, पीसी मतलब पर्सनल computer नहीं, इसका फुल फॉर्म होता है प्रोग्राम काउंटर। तो देख लीजिएगा पीसी अगर पूछ रहा है तो प्रोग्राम काउंटर तो नहीं है, तो टिक मत कर दीजिएगा पर्सनल computer. इसका मेन काम क्या, देखिए इट होल्ड्स नेक्स्ट, देखिए इसका काम कुछ नहीं है भाई, इसका काम बहुत कुछ है, कुछ नहीं होके भी बहुत कुछ है। मतलब ये है कि it hold next upcoming instruction data program address. इसका काम ये है कि जो और मतलब कि अपकमिंग जितना भी इंफॉर्मेशन है, यानी कि यहां से जितने भी अपकमिंग इंफॉर्मेशन आ रहा है हार्ड डिस्क से रैम के पास और रैम से आपके सीपीयू में आ रहा है, तो सीपीयू में यहाँ पीसी में ये सारे अपकमिंग इंफॉर्मेशन को, यानी जो गेस्ट आ रहे हैं, एक गेस्ट से आप सलट लिए, अब दूसरे तीसरे गेस्ट का, ठीक है ना, जो होल्ड करने वाला है वो कहाँ पे हो रहा होगा अपकमिंग इंफॉर्मेशन को, यानी जो डाटा को कहाँ पे किया जाएगा, अपकमिंग नेक्स्ट अपकमिंग को होल्ड किया जाएगा, तो इस पीसी में किया जाएगा। ठीक है भाई, चलिए तीसरे के बाद चौथा रजिस्टर। अब चौथा रजिस्टर है आपका आईडी। क्लियर है भाई, आईडी मैं पीसी में कंफ्यूजन नहीं ना, जैसे कि देखिए भाई, जैसे मान लीजिए कि डाटा या इंफॉर्मेशन या इंस्ट्रक्शन आपका आया यहाँ से, ये आपका हार्ड डिस्क हो गया, ये आपका रैम हो गया, आया। अब ये सीयू ने लिस्ट बनाया था और सबसे पहले रीड इसको किया, रीड करने के बाद उस डाटा को स्टोर किया किसने, एमबीआर ने स्टोर, एमबीआर ने स्टोर कर लिया है, हम्म स्टोर इंस्टॉल कर लिया है। अब इसको क्या करेगा भाई, इसको स्टोर किया है, अब उसी बीच दूसरा भी तो इन्फॉर्मेशन आ गया, उसको इंस्टॉल कौन कर रहा है, स्टोर को स्टोर कौन कर रहा है, होल्ड कौन करना है, ये पीसी कर रहा है। क्योंकि उस बीच में तो बहुत सारे डाटा आप दे रहे होंगे ना, और भी बहुत सारे फंक्शन हो रहे होंगे computer में, तो उसको स्टोर करने का काम आपका पीसी करता है, यानी प्रोग्राम काउंटर करता है। चौथा आपका रजिस्टर है आईडी, यानी कि इंस्ट्रक्शन डिकोडर। सीपीयू जब इनपुट डाटा को प्रोसेसिंग कर आउटपुट देने वाली होती है तो उस समय आईडी रजिस्टर सीपीयू को डाटा डिकोड कर देती है। मतलब इसका मतलब क्या है कि अब आपका ये जो सीपीयू है, ठीक है, ये जो आपका सीपीयू है, अब उस डाटा को क्या कर लिया है, प्रोसेसिंग कर लिया, प्रोसेसिंग करके अब उसको आउटपुट देना है, तो उसको एक डिकोड कर रहा है। डिकोड मतलब जैसे कि रीजनिंग में आप कोडिंग डिकोडिंग करते हैं, पढ़ते हैं ना जी, जैसे कि कोडिंग डिकोडिंग में मैंने डिकोड कर दिया है कि अभिषेक मेरा नाम है मान लीजिए, ठीक है। अब अभिषेक को मैंने डिकोड कर दिया है किससे, 708 से, मतलब कि मैं बोल रहा हूं 708, इसका मतलब computer क्या समझ रहा है, अभिषेक लिखना है, दिखाना है। तो वो जो डिकोडिंग किया जा रहा है, ये डिकोडिंग कौन से रजिस्टर के द्वारा होता है, तो वो डिकोडिंग होता है आपका इंस्ट्रक्शन डिकोडर के नाम भी में देखिए आ रहा है इंस्ट्रक्शन डिकोडर, तो आईडी करता है। सीपीयू जब इनपुट को डाटा इनपुट, सीपीयू जब इनपुट डाटा को प्रोसेसिंग कर आउटपुट देने वाली होती है तो उस समय आईडी रजिस्टर सीपीयू को डाटा डिकोड करके देती है। ये कब कब होगा? जब प्रोसेसिंग कर लिया है, अब जब आउटपुट देना है, मतलब पीडीएफ ओपन करना है आपको, ठीक है। पीडीएफ ओपन करने के लिए रैम से रैम से डाटा आ गया आपके सीपीयू के पास। अब सीपीयू के पास डायरेक्ट डाटा नहीं आएगा ना, सबसे पहले क्या किया होगा आपका ये कंट्रोल यूनिट जो है आपका, इस कंट्रोल यूनिट ने उस सूची बना लिया होगा। अब वो पूरा इन्फॉर्मेशन इस सीपीयू में दे दिया है कि इसको ओपन करना है। अब उसके बाद ये क्या करेगा, जब प्रोसेसिंग करेगा, अब इस बीच में दूसरा इन्फॉर्मेशन भी आ गया, पीपीटी ओपन करना, तो इसको स्टोर यहाँ पे किया जा रहा है। अब फिर तीसरा भी इंफॉर्मेशन आप दिया तो उसको पीसी ने इंस्टॉल कर लिया है। ये कहाँ से आ रहा है, ये सारा एड्रेस जानकारी कौन रखना है आपका, एआर रख रहा है, समझ रहे हैं। अब इसको पीडीएफ को ओपन कर रहा है, यानी डिकोड करने का जो काम करता है वो आपका रजिस्टर है, आपका आईडी है। चलिए अब आइए अगला रजिस्टर है आईआर या सीआईआर। इसका फुल फॉर्म याद रखना, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर या करंट इंस्ट्रक्शन रजिस्टर है। ये वो प्लेस होता है जहां फाइनल डाटा को रखा जा रहा है, मतलब अब फाइनली आपका डाटा जो डिकोड हो करके आपके मॉनिटर में दिखने वाला है उसको एज ए आउटपुट अब जो बनेगा तो उसको प्रोसेसिंग करने का फुल काम जो होता है आपका ये आईआर और सीआईआर करता है। मतलब समझ रहे हैं आप कि ये जो सीपीयू आप जो देखे छोटा सा आईसी चिप जो था, ये ए एल यू हो गया, ये आपका सी यू हो गया, ऐसे कई सारे लेवल हैं यहाँ पे, समझ रहे हैं। इस स्टेप से सारी चीजें गुजर करके आपको फाइनल आउटपुट देखने को मिला। यहाँ पे सात रजिस्टर थे, M B R, A R, P C, then आपका I D, and then अभी आपने क्या पढ़ा भाई, अभी आपने पढ़ा I R और सी I R. ये अब ये I R C I R क्या कर रहा, फाइनल जो अब आपको आउटपुट मिल रहा है ना, जो डिकोड होकर के, उसको प्रोसेसिंग का ये फाइनल काम करने का ये ऑर्डर दे दिया सीपीयू को। अब समझ में आ गया। और फर्दर अब आपको आउटपुट एज ए डेस्कटॉप में चीजें दिखती है। तो ये है आपका आईआर का काम। तो फाइनल पूछेगा कि जब आपको एज ए आउटपुट डाटा मिलती है सीपीयू से प्रोसेसिंग करके, वो कौन रजिस्टर होगा, तो आईआर या सीआईआर। तो इंस्ट्रक्शन रजिस्टर या करंट इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, इसका फुल फॉर्म याद रखेंगे। अब इसके बाद छठा जो रजिस्टर है उसका नाम है input output register, full form है इसका, ठीक है। मतलब कि जितने भी इनपुट, अब computer में बहुत सारे इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस होंगे। जैसे इनपुट डिवाइस में आप जो इनपुट दे रहे होंगे, हम्म जैसे इनपुट डिवाइस में आपका क्या आ गया भाई, आपका मोनि, मॉनिटर आपका आउटपुट डिवाइस हो गया, हो गया ना भाई, आपका ये क्या हो गया, आपका आउटपुट डिवाइस हो गया। उसी प्रकार आपका ये कीबोर्ड क्या हो गया, आपका आउटपुट डिवाइस हो गया। अब इनपुट डिवाइस की अगर बात कर ले तो इनपुट डिवाइस में जैसे हो गया आपका प्रिंटर भी आपका एक आउटपुट डिवाइस हो गया, हो गया। आपका कीबोर्ड भी क्या हो गया, आपका आउटपुट डिवाइस हो गया। माउस भी हो गया आपका आउटपुट डिवाइस। अब चीज माउस आपका क्या होगा, इनपुट, यानी कि आप इनपुट इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं माउस से। आउटपुट मतलब जो बाहर चीजें आपको दिख रही है, समझ में आई है। देखिए भाई मैंने शायद उल्टा बोल दिया अभी। देखिए इनपुट आउटपुट के बीच का समझिए कंसेप्ट। इनपुट मतलब कि आप डाटा को इन कर रहे हैं तो माउस से इन करते हैं, कीबोर्ड से इन करते हैं, आउट करते हैं यानी प्रिंटर से आप पेपर में प्रिंट करके बाहर देते हैं, मॉनिटर से बाहर में दिखाते हैं। तो ये जो सारी डिवाइस है, इनपुट आउटपुट डिवाइस यानी मॉनिटर, कीबोर्ड, प्रिंटर, ये सभी COMPUTER से कनेक्टेड होगी। तो ये COMPUTER से अगर कनेक्टेड है तो ये जानकारी सीपीयू को तो होना चाहिए ना। ये सीपीयू भाई जिसको ब्रेन ऑफ COMPUTER कहते हैं, तो ये सीपीयू को जानकारी होता है, तो ये जानकारी कौन रख रहा है आपका? तो ये आपका इनपुट आउटपुट, इसके लिए एक रजिस्टर बना हुआ सीपीयू में, छठा रजिस्टर है जो एमयू में कहते हैं, यानी सेट ऑफ रजिस्टर जिसको कहते हैं। समझ में आ गया? ये भी पूछा गया सवाल है कि COMPUTER में जो इनपुट आउटपुट डिवाइस की जो कनेक्शन की जाती है उसकी जानकारी या उसकी इंफॉर्मेशन किस कौन कौन सी रजिस्टर स्टोर करती है, तो इनपुट आउटपुट रजिस्टर कर, या फिर डायरेक्ट रजिस्टर नाम दे देगा तो रजिस्टर टिक करके आइएगा। अब अंतिम है एक्यूमुलेटर रजिस्टर है, it holds data for temporary time for ALU, यानी कि ये क्या करता है, डाटा को कुछ अस्थायी समय के लिए एएलयू के लिए, ठीक है ना, आर्टिफ-, अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट के लिए कुछ समय के लिए ये क्या करती है भाई, टेम्पोररी समय के लिए क्या करती है, होल्ड करती है एक्यूमुलेटर। तो बस ये डायरेक्ट याद रखिएगा। यहां से पूरा सीपीयू वाला कंसेप्ट क्लियर हो गया आपका। हार्ड डिस्क भी आप समझ में आ गया होगा ना, हल्का फुल्का हार्ड डिस्क को हम लोग बहुत डिटेल पढ़ेंगे मेमोरी चैप्टर में। तो देखिए ये आपका क्लियर हो गया ना, एसएमपीएस क्लियर हो गया, मदरबोर्ड में आपका सीपीयू क्लियर हो गया ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट उसमें बहुत सारी चीजें मैंने और भी बता दी है। सीपीयू का पूरा कंसेप्ट खत्म हो गया, रजिस्टर भी। अब देखिए रजिस्टर हम लोग मेमोरी चैप्टर में पढ़ते हैं, तो मेमोरी का वो ये पार्ट यहीं खत्म हो गया आपका। खैर पूरा क्लास कोर्स करिएगा तो आपको COMPUTER पूरा कंप्लीट हो जाएगा। हार्ड डिस्क में आपको मैंने यही बताया कि जितना भी डाटा आप COMPUTER देख रहे हैं, ठीक है, अब मैंने बताया रैम, रैम के बारे में डिटेल पढ़ेंगे। अब रैम के बिना आपका COMPUTER स्टार्ट ही नहीं हो सकता है। तो ये जो हार्ड डिस्क देख रहे हैं ना, जितने भी डाटा स्टोर है सारा परमानेंट डाटा यहीं पे स्टोर होती है। सबसे पहले यहीं से डाटा इंफॉर्मेशन जाएगी आपके रैम के पास, और रैम कहाँ कनेक्ट होता है, इस मदरबोर्ड में, और इसी मदरबोर्ड में आपका सीपीयू लगा होता है, ठीक है। और सीपीयू में देख लिया आपने, पूरा जानकारी मैंने दे दिया सीपीयू के बारे में भाई। सीपीयू में अब इससे बाहर आपका क्वेश्चन नहीं बनेगा, ये पीडीएफ अपलोड होगा। पहले ये चैप्टर कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है ना, एक क्लास और लगेगा, ये चैप्टर खत्म, ये पीडीएफ भी अपलोड। अब एक दो दो क्लास में पूरा COMPUTER लंबा लंबा क्लास चलेगा और ऐसा ही समझाते हुए चलेंगे भाई, ठीक है। चलिए मिलता है अगले वीडियो में भाई, तब तक के लिए धन्यवाद।